हेलो दोस्तों, देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रजनीश सर के निर्देशन में SihantaIAS ने यूपीएससी प्रीलिम्स 2020 को ध्यान में रखते हुए इस श्रृंखला को शुरू किया है और इसी श्रृंखला की एक कड़ी के रूप में मैं अमित कुमार आप लोगों को Geography और एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा। आज के इस सेशन की शुरुआत हम भूगोल से करेंगे। भूगोल के अंतर्गत यहाँ हम लोगों ने 100 क्वेश्चन डिज़ाइन किए हैं और ये केवल आप ये मान के ना चलें कि ये केवल 100 क्वेश्चन ही हैं। जिस प्रकार से यूपीएससी ने समय-समय पर अपना पैटर्न चेंज किया है, जो उसकी थॉट है जो वो चेंज की है उसने, उसी के आधार पर इन क्वेश्चनों को रखा गया है। इन 100 क्वेश्चनों को हम लोग 3 दिन में कवर करेंगे और एक दिन का जो समय होगा, यानी कि आज जो है लगभग 1 से 1.5 घंटे के अंतर्गत हम लोग 30 से 35 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यदि हम क्वेश्चंस डिस्कस करें उससे पहले ये जान लेना ज़्यादा ज़रूरी है कि यूपीएससी प्रीलिम्स को आधार बनाकर Geography के अंतर्गत किन टॉपिक्स को रखता है और कौन से वो टॉपिक्स हैं जो प्रीलिम्स के लिए आपको नहीं पढ़ने होते हैं। तो चलिए यहीं से मैं शुरुआत करता हूं और जल्दी हम अपने जो क्वेश्चंस हैं उन पर लौटेंगे।
देखिए, Geography को डिवाइड करने के बहुत सारे आधार हैं, लेकिन यहाँ पर जो हम वर्गीकरण लेकर चलेंगे वो इस तरीके से लेकर चलेंगे जो प्रीलिम्स के आधार पर सबसे सरल हो, सबसे सुगम हो। जैसा कि आप लोग जानते हैं, Geography को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। सबसे सरल जो तरीका है WorldGeography और IndianGeography। WorldGeography को हम पुनः चार भागों में तोड़कर समझेंगे। नंबर एक astronomy, second is physical geography भौतिक भूगोल, थर्ड इज ह्यूमन Geography और लास्ट में जो हम सेशन लेंगे वो है एटलस मानचित्र। अभी ये हम जो WorldGeography है उसी की बात कर रहे हैं। खगोलिकी, इसका भी पैटर्न समझेंगे कि यूपीएससी पहले किस टाइप के क्वेश्चन पूछता था, जो आज का जो ट्रेंड है यूपीएससी का वो किस प्रकार से क्वेश्चन यूपीएससी को लेकर पूछ रहा है। दूसरा है फिजिकल Geography, भौतिक भूगोल। यहाँ के जो कुछ टॉपिक्स हैं उनको आप थोड़ा ध्यान से देख लें। फिजिकल Geography के अंतर्गत जो पहला टॉपिक आपको पढ़ना है वो है पृथ्वी की उत्पत्ति। पृथ्वी की उत्पत्ति से यदि मैं बात करूं तो 1999 और फिर 2018 में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है। इस साल ये टॉपिक थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, उस पर बात करेंगे। सेकंड है अक्षांश व देशांतर। यहाँ मैं वही टॉपिक ले रहा हूँ जो यूपीएससी प्रीलिम्स को ध्यान में रखकर क्वेश्चन पूछ रही है। नेक्स्ट है पृथ्वी की गतियाँ। नेक्स्ट पृथ्वी की आंतरिक संरचना।
जो ये टॉपिक है आंतरिक संरचना, अभी तक यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन देखिए थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था क्योंकि लाइट चली गई थी। तो चलिए फिर से लौटते हैं, शुरुआत करते हैं वहीं से जहाँ से छूटा था। लिखूँ यहाँ इसके अंतर्गत हम चल रहे थे WorldGeography में। यहाँ पर astronomy, physical geography, human geography और एटलस। फिजिकल Geography के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण टॉपिक हैं यूपीएससी को ध्यान में रखते हुए, सबसे पहला जो टॉपिक है वो है पृथ्वी की उत्पत्ति। सेकंड है अक्षांश एवं देशांतर, लॉन्गिट्यूड, लैटिट्यूड। नेक्स्ट पृथ्वी की गतियां। नेक्स्ट है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। नेक्स्ट टॉपिक है आपका भूसंचलन और इसी के अंतर्गत आप पढ़ेंगे भू चुंबकत्व। यूपीएससी ने इस टॉपिक को बाद में जोड़ा है, भूचुंबकत्व को क्वेश्चन यहाँ से पूछ रहा है। नेक्स्ट जो टॉपिक है फिजिकल Geography में मैं अभी बात करूंगा, भूकंप, सुनामी एंड ज्वालामुखी। नेक्स्ट चट्टाने, नेक्स्ट मृदा और लास्ट स्थलाकृतियां।
इतने टॉपिक आपको WorldGeography के अंतर्गत जो फिजिकल Geography है वो तैयार करने हैं। यदि मैं मानव भूगोल की बात करूं वर्ल्ड पर्सपेक्टिव में, यहाँ से वो क्वेश्चन नहीं पूछता है सामान्य तौर पर। यदि 10-12 साल में कोई एक क्वेश्चन पूछ भी दे, जैसे कि नील नदी घाटी में किस प्रकार की आर्थिक गतिविधियां हैं, किस प्रकार की खेती होती है, तो उसकी आप चिंता ना करें क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछता ही नहीं है। यदि ह्यूमन Geography की मैं बात करूँ तो यूपीएससी ज़्यादा इंटरेस्टेड इंडियन Geography को लेकर है। एटलस को यदि हम देखें तो एटलस को दो आधारों पर तैयार किया जाता है। यदि WorldGeography की बात है तो यहाँ से जो राजनैतिक मानचित्र है, राजनैतिक एटलस है, पॉलिटिकल मैप, उससे क्वेश्चन पूछेगा लोकेशन को लेके। एक, दो, यहाँ तक कि तीन क्वेश्चन भी उसने पूछे हैं। फिजिकल Geography को लेकर यदि मैं बात करूं, प्राकृतिक रूप से जो एटलस है वो वर्ल्ड मैप के अंतर्गत आपको तैयार नहीं करना है। 2010 से पहले क्वेश्चन पूछे जाते थे इस टॉपिक से कि ये ज्वालामुखी कहाँ पर है या ये पर्वत कहाँ है। आज इनकी संख्या नगण्य है। वो फोकस करंट में जो लोकेशंस हैं उनको लेकर कर रहा है। तो मानचित्र के अंतर्गत यदि मैं वर्ल्ड की बात करूं तो आपको राजनीतिक या पॉलिटिकल जो मैप है उस पर फोकस करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। इतनी चीज़ें हमने समझ ली हैं WorldGeography को लेकर। मैं फिर से आपको याद दिला दूं, केवल यही टॉपिक हैं जो आपको प्री के लिए तैयार करने हैं। नेक्स्ट, अब यदि बात करूं मैं इंडियन Geography की, भारत का भूगोल, तो इसके अंतर्गत जो फिजिकल Geography है, भौतिक भूगोल, उसका जो अप्लाइड फॉर्म है वो आपको पढ़ना है और उस टॉपिक का नाम है भू आकृतिक प्रदेश। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से वो क्वेश्चन लगभग एक दो क्वेश्चन हर बार पूछ रहा है। नेक्स्ट यदि बात करें ह्यूमन Geography, सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जा रहे हैं। इसके अंतर्गत जो टॉपिक आपको तैयार करने हैं, फर्स्ट टॉपिक मिनरल्स यानी कि खनिज।
जल संसाधन और ऊर्जा संसाधन। पहला टॉपिक है खनिज संसाधन, जल संसाधन, ऊर्जा संसाधन। Second agriculture, third industry, next पर्यटन और लास्ट परिवहन एवं संचार। यदि मैं भारत के भूगोल की बात करूं तो उसके अंतर्गत ह्यूमन Geography सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। और यदि हम यूपीएससी प्रीलिम्स के इतिहास पर नज़र डालें तो आपको नज़र आएगा कि लगभग 60% जो क्वेश्चन है वो इंडियन Geography से पूछता है, 40% क्वेश्चन WorldGeography से पूछता है। नेक्स्ट है कल्चरल भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल। इसके अंतर्गत केवल एक टॉपिक आपको तैयार करना है, जनजातियां। जनजातियों से संबंधित आज का जो पैटर्न है वो कन्वेंशनल रूप से क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है। अभी हाल के जो समाचारों में जनजातियां रही हैं, ब्रू जनजाति हो या ट्राइफेड प्रोग्राम हो, उनसे रिलेटेड वो क्वेश्चन पूछ रहा है। उस पर हम फोकस करेंगे जब हम क्वेश्चंस पे आएंगे। और इसमें लास्ट है आपका सामाजिक भूगोल, और इसके अंतर्गत भी आपको एक ही टॉपिक है। वैसे यहाँ से केवल एक ही क्वेश्चन पूछा गया है आज तक, और उसका एक ही टॉपिक है जो हमें क्लियर करना है, जनांकिकी। तो इतने टॉपिक हैं जो प्रीलिम्स को ध्यान में रखकर आप लोगों को तैयार करने हैं। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं अगले सेगमेंट की। क्वेश्चंस शुरू करने से पहले कुछ मूलभूत बातें हैं जिन पर ध्यान देना बहुत ही आवश्यक है।
ऐसा मेरा विश्वास है, यदि आप उन दो मूलभूत बातों को समझ लेंगे तो मैं आपसे वादा करता हूं कि 2020 का ही नहीं, आने वाले जितने भी आपके यूपीएससी की प्रीलिम्स होंगे, बड़े स्मार्ट तरीके से आप प्रीलिम्स को क्रैक कर लेंगे। ये एक वैज्ञानिक मेथड है, थोड़ा लॉजिकल है। कई बार आप देखते होंगे कुछ एस्पायरेंट ऐसे हैं जो जॉब में हैं ऑलरेडी, यूपीएससी में सेलेक्ट हो चुके हैं, वो दो से चार घंटे पढ़ रहे हैं, और जो आम स्टूडेंट है वो दस दस बारह बारह यहाँ तक कि चौदह पंद्रह घंटे भी पढ़ रहा है, तो भी उसका प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर यदि मैं बात करूँ यूपीएससी के क्वेश्चनों की, तो यूपीएससी जनरल स्टडी से सौ क्वेश्चन पूछता है। जो बच्चे टेस्ट क्वालिफाई कर रहे हैं मैं उनको आधार बनाकर इस फैक्ट को आपके सामने रख रहा हूँ। सौ में से 35 से 45 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो डायरेक्ट बेसिक या फंडामेंटल या जो आपके कॉन्सेप्ट हैं उसके आधार पर निर्धारित होते हैं। दूसरा एक वर्ग ऐसा है 25 से 30 क्वेश्चन का, जिनका ना तो कोई बेसिक है ना कोई आधार है, और ये क्वेश्चन फ्रेम यूपीएससी करता भी इस आधार पर है कि जो कॉन्सेप्ट वाले बच्चे हैं या जो लॉजिकल बच्चे हैं वो इन क्वेश्चनों को करने में उनको दिक्कत ही रहती है। अब यहाँ देखते हैं 20 से 25 क्वेश्चन ऐसे हैं जो बेसिक प्लस लॉजिक के आधार पर करने होते हैं। तो मैं इस क्वेश्चन इस 20 से 25 क्वेश्चंस पर ज़्यादा फोकस करूंगा। अभी देखते हैं, तथ्यों के आधार पर हम चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार यूपीएससी का पहला चरण, सेकंड और वर्तमान। यदि मैं 2008 या 2010 से पहले की बात करूं तो यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता था, आपका बेसिक क्लियर है, क्वेश्चन डायरेक्ट है। सेकंड स्टेज पर उसने अप्लाइड फॉर्म का अनुपात तुलनात्मक रूप से बढ़ा दिया। पिछले तीन या चार साल में जो उसने चेंज किया है उसमें यदि आपका सिर्फ बेसिक ही क्लियर है, आप बार बार उसको मेहनत करते जा रहे हैं, तो आप इस रेंज को तो छू लेंगे, लेकिन 55 से लेकर 65 क्वेश्चन तक यदि आपको अचीव करने हैं तो वो लॉजिक समझना होगा, वो वैज्ञानिक मेथड समझना होगा कि किस प्रकार से यूपीएससी आपसे क्या डिमांड कर रहा है। तो देखते हैं, पहला पॉइंट, लॉजिक को हम किस प्रकार से इन्हेंस करें और वो क्या इंटरेक्शन है जो बेसिक और लॉजिक के बीच जुड़ाव रखता है। मैं फैक्ट के साथ बात रखूंगा, प्रमाण के साथ, जिससे चीज़ें स्पष्ट हो जाएं। जब आप अपना बेसिक क्लियर करते हैं तो आपके मन में ये सवाल आता है कि अक्षांश देशांतर हम पढ़ रहे हैं, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा नहीं। या आप जलवायु पढ़ रहे हैं, जैसे कि आप एनसीईआरटी को देखेंगे तो कोपेन का वर्गीकरण डायरेक्ट क्वेश्चन वो पूछता भी नहीं है। वो चाहता भी है कि कोपेन का वर्गीकरण के जो टर्मिनोलॉजी है उसको आप ना देखें, लेकिन उसका जो आधार है, जो कॉन्सेप्ट है भारतीय संदर्भ में, उसको आप ज़रूर क्लियर कर लें। अब हम देखते हैं 2013 का एक क्वेश्चन है जो यूपीएससी ने पूछा है। क्वेश्चन है आपके सामने, सिंह पुच्छी वानर यानी कि मेकॉक अपने प्राकृतिक आवास में पाया जाता है। नंबर एक तमिलनाडु, नंबर दो केरल, नंबर तीन कर्नाटक और नंबर चार आंध्र प्रदेश। अब वो यहाँ आपसे डिमांड ये नहीं कर रहा है कि फैक्चुअल तौर पर आप इस चीज़ को तैयार करें, वो बस इतना चाहता है कि जो आपका बेसिक है उसको आधार बनाकर आप इस लॉजिक को समझ पा रहे हैं या नहीं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हर एक वन्य जीव का एक निश्चित प्राकृतिक आवास होता है, एक नेचुरल हैबिटेट होता है उसका।
और यदि ये आपका बेसिक क्लियर नहीं है तो आप इस लॉजिक पर नहीं पहुंच पाएंगे। और यदि आपका सिर्फ बेसिक ही क्लियर है और आप लॉजिक लगा ही नहीं रहे हैं तो भी आप 35 से 45 क्वेश्चंस की रेंज में ही रहेंगे। अब आप मुझे एक बात बताएं, यदि मैं इन राज्यों पर नज़र डाल लूं, ऐसे कौन से वो राज्य हैं जिनकी प्राकृतिक विशेषताएं लगभग एक समान हैं? यदि मैं तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक की बात करूं, ये तीनों राज्य पश्चिमी घाट पर अवस्थित हैं। पश्चिमी घाट के अंतर्गत इनका कुछ ना कुछ क्षेत्र आता है। पश्चिमी घाट के जो अंतर्गत आपको सदाबहार वन मिलेंगे, ये आपका बेसिक है कि सदाबहार वन कहाँ मिलते हैं, ये चीज़ें आपने क्लियर कर रखी हैं, जैसे कि पश्चिमी घाट, पूर्वोत्तर भारत, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो इन प्राकृतिक आवासों में वन्य जीव लगभग एक समान मिलेंगे, प्राकृतिक वनस्पतियां यहाँ की मिट्टियों में एक प्रकार का अंतर संबंध मिलेगा। आंध्र प्रदेश जैसा कि आप जानते हैं पश्चिमी घाट में नहीं है, ये पूर्वी घाट में है। तो अब जो मेकोक है, मुझे ये जानकारी नहीं है कि वो रहता कहाँ है, लेकिन वो आपसे इस लॉजिक के लिए डिमांड कर रहा है यूपीएससी कि आप इन चीज़ को समझें कि कहाँ की प्राकृतिक दशाएं एक समान हैं। तो इस आधार पर यदि मैं मैकोक की बात करूं, तमिलनाडु में मिलेगा, केरल में, कर्नाटक में, यानी कि इन तीन राज्यों की जो प्राकृतिक विशेषताएं हैं यहाँ पर सदाबहार वन वगैरह मिलेंगे। अब हम आते हैं विकल्प की तरफ, यानी कि जहाँ जहाँ फोर है वो आंसर आपका नहीं होगा, यानी कि दो विकल्प आपने निकाल लिए। अब दो ऑप्शन आपके सामने बचते हैं, वन टू थ्री और ओनली टू। जैसा कि आप जानते हैं तीनों ही क्षेत्रों के कुछ हिस्से पश्चिमी घाट में आते हैं, जहाँ की प्राकृतिक विशेषताएं एक समान हैं, तो वहाँ के वन्य जीव, वहाँ की प्राकृतिक वनस्पतियाँ, वहाँ की लगभग गतिविधियों में काफ़ी समानताएं देखने को मिलेंगी। बस यूपीएससी यहाँ पर यही डिमांड कर रहा है कि जो आपका बेसिक है उसको आधार बनाकर आप लॉजिकली क्वेश्चनों को निकाल पा रहे हैं या नहीं। तो जहाँ तक मेरा ख्याल है आपने ये चीज़ समझ ली है।
कि केवल बेसिक और फंडामेंटल क्लियर होने से आप एक स्तर तक तो पहुंच सकते हैं, लेकिन एग्ज़ाम हॉल के अंदर यदि आप लॉजिक का यूज नहीं करते हैं तो आप यूपीएससी प्रीलिम्स को क्रैक करने की स्थिति में नहीं आ पाएंगे। तो जो कोपेन का वर्गीकरण है या पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित जो टर्मिनोलॉजी है वो नहीं रटनी है आप लोगों को, लेकिन वहाँ से इतना ज़रूर जान लेना है कि भारत को कोपेन साहब ने पांच जलवायु प्रदेशों में विभाजित किया है, तो उन जलवायुओं की विशेषता, प्रदेशों की विशेषताएं क्या हैं। जब वो आपको क्वेश्चन देगा तो वो बस आपसे इतना जानना चाहेगा कि लॉजिकली बेसिक को क्लियर करते हुए क्या आपको ये आइडिया है कि कौन सी प्रजातियां कहाँ मिलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो आधार है, पहला हमने समझ लिया आपका बेसिक प्लस लॉजिक, दोनों चीज़ों पर आपको फोकस करना है। सेकंड है यूपीएससी प्रीलिम्स में जो आए हुए क्वेश्चंस हैं, यदि उन पर आप नज़र डालें तो कम से कम 10 से 15 क्वेश्चंस वहाँ से रिपीट होते हैं। रिपीट का मतलब ये नहीं है कि हूबहू यूपीएससी उसी आधार पर क्वेश्चन रखता है, उनका स्वरूप बदलकर वो बार-बार आपसे क्वेश्चन कर रहा है। 2019 का एग्ज़ाम हो, 18 का हो, 17 का हो, कोई सा भी आप एग्ज़ाम उठा लें, विद एग्जाम्पल उनको समझेंगे। जो प्रीलिम्स के क्वेश्चंस हैं आप उनको सोल्व करने का जो आपका तरीका है, यदि आप उसको सही कर लें तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि हर साल आप प्रीलिम्स को क्रैक करने की स्थिति में आ जाएंगे। आप लोग करते क्या हैं, फंडामेंटल आपने सीख लिया, बेसिक आपका क्लियर हो चुका, प्रीलिम्स का आप कोई भी एग्ज़ाम उठाएंगे उसको सोल्व करेंगे, 100 में से आपने 60 क्वेश्चन 55 क्वेश्चन कर दिए, बस क्लियर। इस प्रकार से नहीं, 10 से 12 साल के जो एग्ज़ाम हैं उनको आप अच्छे से स्टडी कीजिए। मेरा कहने का उद्देश्य ये है, उन क्वेश्चनों के अंतर्गत जो विकल्प दिए गए हैं उनको आप खोजिए गूगल से या कहीं से भी, और जो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है उनको आप एक अपने पेज पर उतार लें उस इन्फॉर्मेशन को, तो आप 10 से 15 क्वेश्चन ज़्यादा करने की स्थिति में आ जाएंगे। जो बच्चे एग्ज़ाम को क्लियर कर रहे हैं उनकी स्ट्रेटजी यही है, सबसे पहले बेसिक क्लियर कीजिए, दूसरा यूपीएससी के जो प्रीलिम्स के पेपर हैं, क्वेश्चंस हैं, उनको आधार रखिए, क्योंकि उससे ये आइडिया मिलता है कि यूपीएससी किस तरफ मूव कर रही है। देखते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन रिपीट होते हैं। 2014 में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा, जो गंगा डॉल्फिन है उसको खतरा किन किन चीज़ों से है। ये 2014 का क्वेश्चन है। 2015 में फिर उसने रिपीट किया कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जंतु कौन सा है। यदि जिस बच्चे ने पिछले क्वेश्चंस के विकल्प और उन क्वेश्चनों को अच्छे से स्टडी किया होगा 2014 में, तो 2015 के क्वेश्चन को आराम से निकाल लेगा। इसी प्रकार 2019 में फिर उसने पूछ दिया इरावदी डॉल्फिन, सुमेलित में उसने दिया चंबल नदी में मिलती है या नहीं। जब आप डॉल्फिन के बारे में पढ़ रहे हैं तो इरावदी डॉल्फिन की भी इंफॉर्मेशन आपको वहीं पर मिल जाएगी। जैसा कि आप जानते हैं इरावदी एक म्यांमार की नदी है, तो उसका चंबल से कोई संबंध नहीं है। वहीं 2017 में भी यदि मैं आपको याद दिलाऊं, चंबल नदी को लेकर यूपीएससी ने क्वेश्चन किया कि घड़ियाल प्राकृतिक रूप से कहाँ पाए जाते हैं। आंसर था चंबल नदी। तो आप देख पा रहे हैं जो पिछले क्वेश्चंस हैं यूपीएससी के, किस प्रकार से वो रूप बदल बदल कर बार बार आपके सामने क्वेश्चंस रख रहा है। अब मैं आता हूं अपने मूल विषय की ओर।
जो ये सौ क्वेश्चन हैं, आप इनको सिर्फ क्वेश्चन की तरह ना लें, बदलती हुई परिस्थितियों के आधार पर, विशेषकर यूपीएससी को ध्यान में रखते हुए और यूपीएससी के अंतर्गत भी जो बच्चे इस साल प्रीलिम्स को दे रहे हैं उनको टारगेट करते हुए ये सौ क्वेश्चन तैयार किए गए हैं। इन सौ क्वेश्चन के अंतर्गत आपका जो पूरा सिलेबस है वो कवर है। दूसरा, ऐसा हमारा अनुमान है, ऐसी हमारी एक अपेक्षा है कि जब आप इन सौ क्वेश्चनों को कर लें तो तीन से पाँच क्वेश्चन डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में आपके यहाँ से मिल जाएं। ऐसा नहीं है कि ये 2020 के लिए ही उपयोगी हैं, 2021 या इन फ्यूचर के लिए भी ये क्वेश्चंस उतने ही ज़रूरी हैं। तो चलिए समय ना गंवाते हुए अब शुरुआत करते हैं अपने सेशन की। नज़र डालते हैं क्वेश्चन नंबर एक पर। क्वेश्चन नंबर एक आप लोगों के सामने है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट, ग्रहों के विभिन्न समूहों द्वारा बनी आकृति नक्षत्र मंडल कहलाती है। कथन गलत है, ग्रहों की नहीं बल्कि तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनी आकृति नक्षत्र मंडल कहलाती है। सेकंड है, क्षुद्र ग्रह मंगल एवं बृहस्पति के मध्य पाए जाते हैं। कथन एकदम सही है। थर्ड, ध्रुव तारे से दक्षिण दिशा का ज्ञान होता है। कथन गलत है, क्योंकि ध्रुव तारे से दक्षिण दिशा का नहीं बल्कि उत्तर दिशा का बोध होता है। और लास्ट है, ब्लैक होल को दूरबीन से नहीं देखा जा सकता। बिल्कुल सही कथन है। तो इस आधार पर हमारा विकल्प क्या होगा? दो और चार।
देखिए, यहाँ जो मेरा उद्देश्य है, आपका ध्यान जो खगोलिकी चैप्टर है उस पर थोड़ा सा दिलाना है। और यदि मैं बात करूं पिछले तीन या चार सालों में इस चैप्टर से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो इस प्रकार से डायरेक्ट नहीं पूछे जा रहे हैं। 2013-14 से यदि मैं पहली बात करूं, तारों को लेकर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा, विशेषकर सूर्य से संबंधित। यूपीएससी का क्वेश्चन है कि सूर्य आकाशगंगा के केंद्र का परिक्रमण कितने वर्षों में करता है, इस टाइप से क्वेश्चन पहले आते थे। लेकिन आज के टाइम में यूपीएससी ने अपना पैटर्न बदला है, लेकिन आधार इसका आपका बेसिक ही है। खगोलिकी चैप्टर से जितना भी एनसीईआरटी ने जो टॉपिक्स दिए हैं वो आपका सूर्य हो, ब्रह्मांड की उत्पत्ति हो, या मैं बात करूं ब्रह्मांड का विस्तार, आपका चंद्रमा, ग्रह, इनको आधार बनाकर यदि आप करंट को पढ़ेंगे तो आपकी तैयारी बेहतर अपने आप ही हो जाएगी। सूर्य को लेकर जो भी करंट में इंफॉर्मेशन है, जो भी मिशन है, यदि मैं बात करूं सूर्य को लेकर नासा का सनराइज मिशन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। चंद्रमा को लेकर नासा का आर्टेमिस मिशन काफ़ी चर्चाओं में है। एक क्षुद्र ग्रह है वन सिक्स करके कुछ नाम है उसका, पूछ लेगा कि ये हाल ही में समाचारों में रहा क्या है। वहीं जो आपका ब्लैक होल है, ब्लैक होल की यदि हम बात करें, इसको लेकर यूपीएससी पिछले कुछ सालों में ज़्यादा इंटरेस्टेड है। इसके लिए अभी समाचारों में एक शब्द रहा है, उसको आप नोट कर लें, बाइनरी ब्लैक होल।
इसकी संभावना काफ़ी है कि बाइनरी ब्लैक होल से आप क्या समझते हैं। जब दो असमान द्रव्यमान वाले दो ब्लैक होल आपस में मिलते हैं तो उस स्थिति को कहा जाता है बाइनरी ब्लैक होल। इसी प्रकार से 2012 में यूपीएससी ने क्वेश्चन किया कि ब्रह्मांड का जो विस्तार है उसके साक्ष्य हाल ही में जो समाचारों में रहे हैं क्या हैं। जो गुरुत्वीय तरंगे हैं यानी कि सूक्ष्म तरंगे, ब्रह्मांड में इनकी उपस्थिति का पाया जाना बिल्कुल सही। आज के समय में इंपॉर्टेंट क्यों है? सूक्ष्म तरंगों को लेकर लीगो, एक सेकंड, यदि हम बात करें गुरुत्वीय तरंगों की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना इसका। इस साल इस पर क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जा सकता है। गुरुत्वीय तरंगों के अध्ययन के लिए अभी तक वर्ल्ड में तीन ग्रेविटेशनल वेव ऑब्जर्वेटरी बनाई गई हैं, दो यूएसए में हैं जबकि तीसरी इंडिया में। इस मिशन का नाम है लीगो इंडिया मिशन। महाराष्ट्र राज्य में लीगो इंडिया को नामक वेधशाला को स्थापित करने का प्लान था 2020 में, अभी चल रहा है। तो लीगो वर्ड को आप ध्यान रखना, दो वेधशालाएं यूएसए में हैं जबकि एक इंडिया में है। यूएसए के बाहर स्थापित होने वाली पहली लीगो वेधशाला भारत के महाराष्ट्र में है। तो इस प्रकार से यदि आप का बेसिक क्लियर है, जो एनसीईआरटी में टॉपिक दिए गए हैं, क्षुद्र ग्रह हो, उल्का पिंड हो, आपका सूर्य हो, उससे रिलेटेड जो भी करंट में आपको मिल रहा है उसको जोड़कर आप आगे पढ़ें। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है पहले क्वेश्चन से रिलेटेड, वो आप नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, प्रति एक डिग्री अक्षांशीय दूरी 111 किलोमीटर होती है। कथन सही है बिल्कुल, अभी समझेंगे किस प्रकार से। सेकंड है, भूमध्य रेखा पर तापांतर या तापीय परिसर अधिकतम होता है। कथन गलत है, वो भी देखेंगे अभी किस प्रकार से, और ये भी देखेंगे कि किस प्रकार से क्वेश्चन यूपीएससी आगे पूछ सकता है। तीसरा है, अक्षांश रेखाओं व देशांतरीय याम्योत्तरों से निर्मित जाल कटिबंध कहलाता है। गलत, कटिबंध नहीं बल्कि ग्रिड इसको कहते हैं, देखेंगे अभी। और लास्ट आपका जो कथन है वो है भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अधिकतम होता है। ये भी कथन क्या हो जाएगा? गलत। आपको चुनना है असत्य कथन, तो दो, तीन और चार, आपका आंसर बी। अब समझते हैं थोड़ा सा चीज़ों को। ये इससे संबंधित आपका विश्लेषण है। पहला जो पॉइंट था, प्रति एक डिग्री अक्षांशीय दूरी 111 किलोमीटर होती है। ये आपका ग्लोब है, ये आपकी जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है, जिसको विषुवत रेखा, इक्वेटर या भूमध्य रेखा के नाम से आप लोग जानते हैं। जब आप नॉर्थ पोल की तरफ या साउथ पोल की तरफ चलते हैं, जो आप काल्पनिक रेखाएं खींचते हैं इनको अक्षांश कहेंगे। इन अक्षांशों के बीच का जो प्रदेश है इसको कहा जाता है कटिबंध। जबकि दो देशांतरों के जो बीच की दूरी है, इसका जो प्रदेश है इसको आप जानते हैं गोर के नाम से। और यदि देशांतर और अक्षांश के बीच की मैं बात करूं, ये पूरा प्रदेश ये ये आपका हो जाएगा ग्रिड। नेक्स्ट, भूमध्य रेखा पर तापांतर अधिकतम होता है।
समझते हैं इसको। ये है आपकी भूमध्य रेखा। यहाँ पर वर्ष भर तापमान लगभग एक समान रहता है, लगभग डेली बारिश होती है, बादल ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। तो यहाँ का जो तापीय अंतर है, तापीय परिसर, वो मिनिमम होता है, न कि अधिकतम। समझते हैं, एक साल के अंतर्गत जिस महीने का तापमान सबसे ज़्यादा हो और उसी साल के अंतर्गत जिस महीने का तापमान सबसे कम हो, इस अंतर को आप कहेंगे वार्षिक तापांतर। वहीं यदि मैं दैनिक तापांतर की बात करूं तो 24 घंटे के अंतर्गत सबसे मैक्सिमम टेम्परेचर और सबसे मिनिमम टेम्परेचर का जो अंतर होगा उसको कहेंगे दैनिक तापांतर। तो जीरो डिग्री अक्षांश पर बादलों की उपस्थिति के कारण दैनिक तापांतर मिनिमम होता है, जबकि मरुस्थलीय क्षेत्रों का तापांतर सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा पर जी का मान न्यूनतम होता है। ये आपकी विषुवत रेखा है। यदि मैं इसकी बात करूं तो पृथ्वी बिल्कुल गोल ना होकर थोड़ी सी इस प्रकार झुकी हुई है, तो ये जो दूरी है कम है, ये दूरी थोड़ी ज़्यादा है। जब आप फिजिक्स पर थोड़ा नज़र डालेंगे, बेसिक को समझेंगे, तो F is equal to G M one M two बटे आर स्क्वायर, यानी कि यदि केंद्र से दूरी बढ़ेगी तो फोर्स कम होगा, यहाँ से दूरी ज़्यादा है तो यहाँ पर ग्रेविटी कम होगी, ये दूरी कम है तो यहाँ ग्रेविटी ज़्यादा होगी। तो निम्न से उच्च अक्षांशों की ओर जाने पर जी के मान में क्या आती है? कमी। जो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ग्रेविटी है वो 45 डिग्री के कोण पर समुद्र तल की ऊंचाई पर होती है। इससे आप नीचे आएंगे तो जी का मान कम मिलेगा और ऊपर जाएंगे तो जी का मान ज़्यादा मिलेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्ड क्वेश्चन है, सिजगी के समय ज्वार उत्पन्न होते हैं। आंसर होगा दीर्घ ज्वार। सबसे पहले समझते हैं सिजगी।
देखिए, जब अर्थ, सन और मून एक ही सीध में होते हैं तो इस स्थिति को कहा जाता है सिजगी। सिजगी के दौरान ज्वार उत, जो उत्पन्न होंगे वो दीर्घ या ऊंचे होंगे। जब सन और मून 90 डिग्री पर होंगे तो आपके ज्वार निम्न होंगे। यहाँ से यूपीएससी तीन बार क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ चुका है। पहला तो उसने क्वेश्चन पूछा कि लघु ज्वार आने का क्या कारण है। अगले ही साल पूछ दिया कि दीर्घ ज्वार आने का क्या कारण है, और 2015 में पूछ दिया कि ज्वार आने के कौन कौन से कारण हैं। अब ज्वार भाटा से संबंधित कई सिद्धांत दिए गए हैं, लेकिन यहाँ हम जो सबसे सरल सिद्धांत है उसको लेकर आगे बढ़ेंगे, थोड़ा समझेंगे। न्यूटन का सिद्धांत सबसे सरल है। मान के चलें ये अर्थ है। न्यूटन ने माना कि इसके चारों तरफ जल है, इधर मून, इधर आपका सन, सूर्य। तो पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य के बीच गुरुत्वाकर्षण बल काम करता है। जैसे कि आप जानते हैं ब्रह्मांड की हर दो वस्तु के बीच ग्रेविटी काम करती है, ग्रेविटेशनल फोर्स काम करता है। तो जब ये दोनों ही ग्रेविटी को लगाते हैं तो ये पानी इस तरफ से खिंच जाता है। ये अर्थ है पूरी पृथ्वी, और अर्थ के चारों तरफ पानी है, ऐसा मान लिया न्यूटन साहब ने। जब ये दोनों गुरुत्वाकर्षण बल लगाते हैं तो ये पानी का जो स्तर है ये उठ जाता है और इसी स्थिति को कहते हैं ज्वार। यहाँ से जो पानी का जो स्तर है वो नीचे दब गया है, इसको कहेंगे भाटा। तो यहाँ समझने की ज़रूरत है, यदि मैं एक निश्चित समय की बात करूँ तो एक निश्चित समय पर पूरी पृथ्वी पर दो ज्वार और दो भाटा आते हैं। मान के चलें आप खंपात की खाड़ी पर चले जाएं गुजरात में, चंद्रमा गुजरात के सामने आ चुका है ऐसा मान के मान लें। पृथ्वी घूम रही है पश्चिम से पूर्व इस प्रकार से अपनी धुरी पर। जब ये स्थान चंद्रमा के सामने आएगा तो गुजरात में कच्छ की खाड़ी से जल ऊपर उठेगा। ऊपर उठने को ही कहेंगे ज्वार। अब यहाँ पर दूसरा जो कॉन्सेप्ट है, दूसरा ज्वार चंद्रमा के ही कारण, यदि मैं इसको मान लूं गुजरात का तट, तटीय क्षेत्र, तो पृथ्वी 24 घंटे में घूमकर वापस यहाँ आएगी।
तो क्या दूसरा ज्वार चंद्रमा के ही कारण 24 घंटे बाद आना चाहिए? ऐसा नहीं है, क्योंकि इन 24 घंटे में चंद्रमा कुछ आगे निकल चुका होगा, क्योंकि लगभग 27 दिन में चंद्रमा भी पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करता है। तो ये जो गुजरात का तटीय क्षेत्र है, जब ये 24 घंटे में यहाँ लेट लौट कर वापस आएगा तो चंद्रमा थोड़ा आगे निकल चुका होगा। इस दूरी को कवर करने के लिए गुजरात के तट को लगेंगे बावन मिनट एक्स्ट्रा। तो यहाँ पर यदि मैं बात करूं ज्वार भाटा के उत्पन्न होने के तीन कारण हैं। नंबर एक, सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल। सेकंड, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल। और थर्ड, पृथ्वी का अपकेंद्र बल। यानी कि ये आपकी अर्थ है, ये अपने अक्ष पर घूम रही है और घूमती हुई वस्तु एक बाहर की ओर अपकेंद्र बल लगाती है। यदि सूर्य और चंद्रमा इधर हैं तो जल इधर उठेगा और अपकेंद्र बल के कारण जल इधर से भी उठेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन है, उसको आप देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी के स्रोत हैं। नंबर एक, घनत्व आधारित स्रोत। नंबर दो, ताप आधारित स्रोत। नंबर तीन, भूकंपीय तरंगें। नंबर चार, ज्वालामुखी उद्गार। और नंबर पाँच, दाब आधारित स्रोत। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सत्य कथन का चयन कीजिए। तो पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है इसकी जानकारी के लिए यदि हम बात करें तो घनत्व पर आधारित स्रोत सही है, ताप आधारित स्रोत ये भी सही है, भूकंपीय तरंगें बिल्कुल इनके आधार पर भी जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है उसकी जानकारी इकट्ठी की जाती है, वो देखेंगे अभी। ज्वालामुखी उद्गार और दाब आधारित स्रोत, तो सभी विकल्प ठीक हो जाएंगे, आंसर हो जाएगा डी। समझते हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना और उसका संगठन कैसा है, उसका पता करने के लिए जिन स्रोतों का हम यूज करते हैं वो स्रोत ये हैं।
यदि मैं पृथ्वी के केंद्र की बात करूं तो ये लगभग 6378 किलोमीटर अंदर है। अंदर जाने पर टेम्परेचर बढ़ता है, तो ताप आधारित स्रोत की जानकारी के आधार पर हम देख सकते हैं कि अंदर जाने पर तापमान बढ़ रहा है, उसका कारण रेडियो एक्टिव तत्वों की प्रधानता। वहीं यदि मैं बात करूं घनत्व आधारित स्रोत की, तो पृथ्वी की सतह पर अभी तक मानव ने 12 किलोमीटर की गहराई तक ही ड्रिलिंग की है। यदि आप रूस में जाएं, कोला पेनिनसुला क्षेत्र में, उसके नीचे क्या है क्या नहीं प्रत्यक्ष प्रमाण हमारे पास नहीं है, अप्रत्यक्ष प्रमाण ही हमारे पास मौजूद हैं। पूरी पृथ्वी का घनत्व लगभग साढ़े पाँच इकाई के आसपास है और यदि हम इस 12 किलोमीटर की गहराई की बात करें तो इसका घनत्व लगभग साढ़े तीन है। तो ये बात स्पष्ट है, यदि घनत्व साढ़े तीन है, ऊपर का टोटल साढ़े पाँच है, तो नीचे जाने पर घनत्व में क्या होगी? वृद्धि। यानी 12 किलोमीटर और इसके नीचे की परत को यदि मैं दो हिस्सों में तोड़ लूं, ए और बी, तो A plus B is equal to total औसत, वो है साढ़े पाँच आपका। ए है कितना? साढ़े तीन, तो बी आपका कितना हो जाएगा? चार है माइनस साढ़े तीन, यानी कि नीचे का जो घनत्व है वो साढ़े आठ है। तो ये बात स्पष्ट है, पृथ्वी की सतह से नीचे जाने की ओर घनत्व में वृद्धि होगी, ये ठीक हो जाएगा आपका। वहीं यदि हम बात करें भूकंपीय तरंगों की, तो जब भूकंप जिनके आधार पर यदि तरंगों की दिशा बाहर की ओर है और हम एक माध्यम से यदि दूसरे माध्यम में तरंगों को विक्षेपित करते हैं तो वो अपनी डायरेक्शन बदल लेती हैं यदि घनत्व ज़्यादा है। यदि घनत्व कम होगा तो इनकी डायरेक्शन अंदर की ओर हो जाएगी। ज्वालामुखी उद्गार, जो ज्वालामुखी विस्फोट होते हैं उससे भी अंदर की परतों की जानकारी होती है, जैसे लावा वगैरह। दाब आधारित स्रोत के आधार पर भी पृथ्वी की आंतरिक परतों की जानकारी स्पष्ट होती है।
देखते हैं, जानकारी के जो स्रोत हैं वो दो पार्ट में डिवाइड किए गए हैं, अप्राकृतिक और प्राकृतिक। यहाँ से क्वेश्चन यूपीएससी पूछ चुकी है कि प्राकृतिक स्रोत कौन से हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भूकंप की तीव्रता को प्रभावित करने वाले कारक नहीं हैं। नंबर एक, वनस्पतियां बिल्कुल प्रभावित करती हैं। यदि वनस्पतियां ज़्यादा हैं, आशुतोष, भूकंप की तीव्रता को प्रभावित करने वाले कारक नहीं हैं। वनस्पतियां भूकंप की तीव्रता को प्रभावित करती हैं, बिल्कुल सही है। जहां पर वनस्पतियां ज़्यादा होंगी तो उनकी जो जड़ें हैं भूकंप की जो तीव्रता है उसको कम करने के लिए वो अहम भूमिका निभाती है। भूगर्भिक जल ये बिल्कुल भी भूकंप की तीव्रता को निर्धारित नहीं करेगा, तो इस आधार पर यह कथन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट, भूकंप मूल की गहराई। भूकंप मूल की गहराई भी भूकंप की तीव्रता को निर्धारित करेगी। और लास्ट है गुरुत्वीय त्वरण, ये भी भूकंप की तीव्रता को निर्धारित नहीं करेगा। तो इस आधार पर दो और पाँच आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। देखते हैं इसका विश्लेषण। यह है आपकी अर्थ, जहां से भूकंप उठता है उसको कहते हैं भूकंप मूल, और सबसे पहले जहां ये पहुंचता है उसको कहते हैं एपिसेंटर या अधिकेंद्र। यहां मैं आपको याद दिला दूं, अभी जो करंट में थोड़ा सा एक टर्म काफ़ी चर्चाओं में रहा, उसका नाम है भूकंपीय स्वार्म। यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा हैं, इस टर्म को आप याद रखेंगे। अभी आपने नोटिस किया होगा पिछले कुछ कम समय के दौरान ही दिल्ली में कई बार भूकंप के झटके महसूस किए गए। तो अल्पकाल के दौरान जब कई बार भूकंप के झटके किसी स्थान पर आते हैं तो उसे भूकंपीय स्वार्म के नाम से दिखाया जाता है। तो ये एक स्थानीय घटना है।
क्योंकि इसका संबंध ज्वालामुखी या प्लेट टेक्टोनिक से नहीं है, तो भूकंपीय स्वार्म को आप ध्यान रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन, ज्वालामुखी प्रक्रिया से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ज्वालामुखी प्रक्रिया का संबंध केवल स्थलमंडल से है। कथन गलत है, क्योंकि ज्वालामुखी प्रक्रिया जलमंडल से भी संबंधित है और स्थलमंडल से भी। जलमंडल में जो ज्वालामुखी कटक बनते हैं उनका संबंध जलमंडल से है। नेक्स्ट, मैग्मा की अम्लीयता एवं शंकु की ढाल की तीव्रता में व्युत्क्रमानुपातिक संबंध होता है। ये भी आपका कथन गलत है, समझेंगे अभी किस प्रकार से। नेक्स्ट, पृथ्वी पर पाए जाने वाले सबसे विस्फोटक ज्वालामुखी कोल्डेरा, बिल्कुल सही। नेक्स्ट, अपसारी प्लेट सीमांत पर शांत दरारी ज्वालामुखी प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप क्षारीय मैग्मा का उद्गार होता है, बिल्कुल सही। तो आपका विकल्प हो जाएगा सी। समझते हैं थोड़ा सा। सबसे पहले तो आप समझने की कोशिश कीजिए कि ज्वालामुखी और ज्वालामुखीयता में क्या अंतर है। ज्वालामुखीयता एक प्रक्रिया है, जबकि ज्वालामुखी एक स्थलाकृति, यानी पृथ्वी की आंतरिक परतों से जब गर्म गलित पदार्थ परतों को तोड़ते हुए धरातल के ऊपर उसका उद्गार होता है तो उस प्रक्रिया को ज्वालामुखीयता कहते हैं। और जिस रास्ते बाहर निकलता है इसको ज्वालामुखी कहते हैं। तो ज्वालामुखी प्रक्रिया समुद्रों में भी होती है, समुद्री नितल पर भी होती है और स्थल मंडल पर भी होती है। तो पहला कथन गलत है। अब समझते हैं मैग्मा की अम्लीयता एवं शंकु की ढाल की तीव्रता में व्युत्क्रमानुपाती यानी कि उल्टा संबंध होता है। देखिए, जब मैग्मा में सिलिका यानी कि सैंड, रेत, सिलिका की मात्रा ज़्यादा हो तो उसकी अम्लीयता भी ज़्यादा होती है।
और जितनी अम्लीयता ज़्यादा होगी उतना ही मैग्मा गाढ़ा होगा, और जितना मैग्मा गाढ़ा होगा उसकी विस्फोटकता भी उतनी ही ज़्यादा होगी। गाढ़ा होने के कारण ही यदि मैग्मा बाहर आया है तो ढाल ज़्यादा खड़े होंगे। यदि मैग्मा गाढ़ा नहीं है, कम है, तो मैग्मा निकलने के बाद लंबा ऐसे फैल जाएगा जिसकी ढाल की तीव्रता कम होगी। तो आप यहाँ समझ पा रहे हैं, यदि मैग्मा में सिलिका की मात्रा ज़्यादा है तो उसकी अम्लीयता ज़्यादा है, और यदि अम्लीयता ज़्यादा है तो शंकु का ढाल भी उतना ही तीव्र होगा क्योंकि ये उतना ही गाढ़ा है। यदि सिलिका की मात्रा कम है तो मैग्मे की प्रकृति होगी क्षारीय, और क्षारीय मैग्मा जब बाहर निकलता है, यदि मैं स्थलमंडल की बात करूं तो उस पर बनते हैं बेसाल्टिक मैदान, जैसे कि हम दक्कन ट्रैप को देख लें, या बनते हैं पठार, बेसाल्टिक पठार। वहीं यदि हम लास्ट ऑप्शन की बात करें तो प्लेट विवर्तन के सिद्धांत के आधार पर प्लेटें अपसारी प्लेट के अंतर्गत एक दूसरे से दूर जाती हैं। यहाँ से मैग्मा निकलकर बाहर आता है और इसी से होता है कटक का निर्माण, जो कि कटक समुद्र के बीच में पाए जाते हैं। तो चलते हैं आगे। ये इससे संबंधित कुछ इन्फॉर्मेशन है, उसको आप नोट कर लीजिए। यहाँ पर एक चीज़ और समझना जरूरी है, जो ज्वालामुखी हैं इनको कई आधारों पर वर्गीकृत किया गया है। एक होते हैं सक्रिय ज्वालामुखी, एक होते हैं डोरमेंट यानी कि सुसुप्त, और एक होते हैं सक्रिय, सॉरी निष्क्रिय, निष्क्रिय। सक्रिय ज्वालामुखी वो ज्वालामुखी हैं जिनसे लावा लगातार बाहर आता रहता है। सुसुप्त जिसमें दशकों से कोई विस्फोट नहीं हुआ है, लेकिन भविष्य में ऐसा विस्फोट होने की संभावनाएं लगातार बनी रहती हैं, उन ज्वालामुखी को कहते हैं सुसुप्त या डोरमेंट। और जिनमें हजारों वर्षों से कोई ज्वालामुखी प्रक्रिया नहीं हुई है और ना ही उन्हें की कोई संभावना है, उन ज्वालामुखी को कहते हैं निष्क्रिय।
अब देखिए, यदि आपने इस कॉन्सेप्ट को समझ लिया तो 2018 में यूपीएससी ने अप्लाइड फॉर्म में भारतीय संदर्भ में किस प्रकार का क्वेश्चन आपसे पूछ लिया। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बैरन एक सक्रिय ज्वालामुखी है, ये बिल्कुल एनसीईआरटी में दिया है, ये बेसिक है, इन्फॉर्मेशन है, फैक्ट है एक तरह का जो आपको पता होना चाहिए। भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन है। यदि मैं नारकोंडम की बात करूं तो वो सुसुप्त है। दूसरा विकल्प उसने दिया, यह निकोबार के 140 किलोमीटर पूर्व में है। यूपीएससी को इससे इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है कि वो आपका ये जज करना चाहता है कि आपकी फैक्चुअल नॉलेज कितनी है। वो बस ये चाहता है कि आपका बेसिक यदि क्लियर है तो आप क्वेश्चन को आराम से निकाल लें। तीसरा उसने कथन दिया, पिछली बार उन्नीस सौ इक्यानवे में बैरन ज्वालामुखी में उद्गार हुआ था। यदि उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था तो कैसा ज्वालामुखी होगा? सुसुप्त, सिंपल। यदि वो सक्रिय है, ये इन्फॉर्मेशन है, ये एनसीईआरटी में है जो बेसिक है एक तरह का। यदि वो सक्रिय है तो वो सुसुप्त नहीं हो सकता। अब देखिए विकल्प उसने किस प्रकार से डिजाइन किए हैं। यदि कॉन्सेप्ट क्लियर है तो वो ये नहीं जानना चाहता कि आपको ये इन्फॉर्मेशन पता वो कहाँ है कहाँ नहीं है। आप जानते हैं यदि उन्नीस सौ इक्यानवे में उसमें उद्गार हुआ होगा तो सक्रिय ज्वालामुखी हो ही नहीं सकता। तीसरे को देख लें, ना तो ये होगा, ना ये होगा, ना ये होगा। केवल वो यूपीएससी का यही उद्देश्य है कि आपका यदि कॉन्सेप्ट क्लियर है और यदि आप उसमें थोड़ा लॉजिक लगाते हैं तो आप आंसर को आराम से निकाल लें। यहाँ सिर्फ जो बेसिक है यदि उसकी आपको क्लियरिटी है तो आप आराम से क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूसंचलन के लिए जिम्मेदार कारक नहीं है। नंबर एक, प्लेटों का संचलन, ये तो नो डाउट भूसंचलन के लिए एक जिम्मेदार कारक है। अनाच्छादन, ये कारक नहीं बल्कि क्या है, एक प्रकार का प्रोसेस है। तो देखेंगे अभी क्या। सूर्यताप, ये भी एक कारक है भूसंचलन के लिए। और नेक्स्ट, मौसम में परिवर्तन। देखिए भूसंचलन, जैसा कि आप जानते हैं पृथ्वी की जो ऊपरी सतह है वो लगातार परिवर्तनशील है, उसमें मूवमेंट हो रहा है। इसी को हम साधारण शब्दों में यदि देखें, इसी को कहते हैं भूसंचलन।
अब भूसंचलन के दो मुख्य कारण हैं, एक तो है आंतरिक बल और एक है बाह्य बल। बाह्य बल के अंतर्गत अनाच्छादन एक प्रक्रिया है। यदि ये मैं कहूँ कि कंपोजिट प्रक्रिया है, संयुक्त प्रक्रिया है, तीन प्रक्रियाओं का एक सामूहिक रूप है, अपक्षण, अपरदन और वृहदक्षरण। अपक्षय यानी ये एक स्थैतिक प्रक्रिया है, जब सूर्य तप के कारण, मौसम के कारण संगठित चट्टानें असंगठित चट्टानों में परिवर्तित होती है तो इस प्रक्रिया को अपक्षय कहते हैं। अपरदन एक गतिक प्रक्रिया है, यानी पवन, जल तरंग, नदियों के कारण जब असंगठित पदार्थ स्थानांतरित होकर दूसरी जगह पर डिपॉजिट होते हैं तो इस प्रक्रिया को अपरदन कहते हैं। तीसरा वृहदक्षरण यानी कि मास वेस्टिंग, ग्रेविटी के कारण यानी कि पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पर्वतीय क्षेत्रों में जब लैंडस्लाइड की घटना होती है, यानी कि असंगठित पदार्थ का स्थानांतरण होता है, तो इस प्रक्रिया को वृहदक्षरण कहा जाता है। तो आप समझ गए हैं, ये दोनों गतिक प्रक्रिया हैं और ये एक स्थैतिक प्रक्रिया है। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, थोड़ा सा ध्यान रखिए। ये तीनों प्रक्रिया हैं और इन प्रक्रियाओं का एक संयुक्त रूप अनाच्छादन है। ये कारक नहीं है, कारक है नदी, हिमनद, तरंगें, सूर्यातप, मौसम में परिवर्तन। ये कारक इन प्रक्रियाओं को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका विश्लेषण। अनाच्छादन एक प्रक्रिया है, ये आपके कारक हैं और भी कई कारक हैं। नेक्स्ट, नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही मिलान कीजिए। स्थलाकृति और दूसरी तरफ है कारक। नीचे दिए गए कूट की सहायता से मिलान कीजिए स्थलाकृति और कारक। पैथोलिथ बाह्य ज्वालामुखी गलत है। अभियांत्रिक ज्वालामुखी का एक उदाहरण है बैथोलिथ। कैनियन नदी के द्वारा निर्मित एक स्थलाकृति है जो पर्वतों में निर्मित होती है। कार्स्ट स्थलाकृति पवन गलत है, भूमिगत जल के द्वारा इस स्थलाकृति का निर्माण होता है। नेक्स्ट लोएस पवन के द्वारा बिल्कुल सही। यू आकार की घाटी नदी गलत, हिम नदियों के द्वारा यू आकार की घाटी का निर्माण पर्वतों में होता है। समझते हैं थोड़ा सा, जो मैंने आपको बताया था कि पहला टॉपिक पृथ्वी की उत्पत्ति, इससे संबंधित 2018 में भी क्वेश्चन पूछा है। अब यहां से जोड़कर देखते हैं क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जा सकता है। अभी हाल ही के चर्चा समाचारों में यदि हम बात करें तो एक शब्द काफी चर्चाओं में रहा, मेघालय युग। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, मेघालय युग जो भौगोलिक कालक्रम है उसके अंतर्गत कुछ टर्मिनोलॉजी यूज की गई है, वो टर्मिनोलॉजी आपको नहीं पढ़नी है, लेकिन उसकी जो विशेषताएं हैं उसको एक बार जरूर देख लेना है, क्योंकि 2018 में यूपीएससी उस पर क्वेश्चन पूछ चुका है। उसके आधार पर क्वेश्चन पूछा कि जब पृथ्वी बनी ऑक्सीजन 55% थी, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं थी। दूसरा कि जो प्रारंभिक जीव थे उन्होंने इस वायुमंडल को बदल दिया, बिल्कुल सही। तो जैसा कि आप जानते हैं जब पृथ्वी शुरुआत में स्टार्ट हुई थी, बनी थी, उस टाइम CO2 की मात्रा ज़्यादा थी, ऑक्सीजन तो थी ही नहीं। लगभग 3.8 अरब वर्ष पूर्व इस धरती पर पहला जीव आएगा, साइनोबैक्टीरिया, यानी कि नील हरित शैवाल, समुद्रों में वो पैदा होगा पहला जीव। बैक्टीरिया का एक एग्जाम्पल है। वो इस CO2 को O2 में बदलेगा। आज के समय में इसका इंपॉर्टेंस क्या है इस टॉपिक का, आज का जो समय है उसका भौगोलिक कालक्रम की यदि मैं बात करूं उसका नाम आपको क्लियर होना चाहिए। अभी जिस युग में हम जी रहे हैं उसका नाम है होलोसीन। ये 11,700 ईसा पूर्व से लेकर और वर्तमान तक जारी है। ध्यान दीजिएगा, इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहले दो पार्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। जो तीसरा चरण है इसका सबसे नवीन जो युग है जिसमें हम अभी चल रहे हैं, इसको नाम दिया गया है मेघालय युग।
यानी कि बयालीस सौ ईसा पूर्व से स्टार्ट होकर और वर्तमान तक जारी है। इस युग का नाम भारतीय एक राज्य के नाम पर दिया गया है तो इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाती है। मेघालय युग की शुरुआत बयालीस सौ ईसा पूर्व हुई। इसकी जानकारी का जो साक्ष्य है उसको एक बार और समझ लें। मेघालय के अंतर्गत, मेघालय राज्य की यदि मैं बात करूं, यहाँ पर कंदरा या गुफा के अंदर जो है कि स्थलाकृति पाई गई है, इसका नाम है स्टैग्लेमाइट। इसके आधार पर मेघालय युग की पहचान हुई है। इस पर क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये जो टॉपिक है आपका स्थलाकृति से जुड़ा है। दूसरा, पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित जो भौगोलिक कालक्रम है उससे भी जुड़ा है। स्टैलेग्माइट नामक स्थलाकृति कैसे बनती है, इसका कारक क्या है, तो इसका जो कारक है वो है भूमिगत जल, जिनको कि हम कार्स्ट स्थलाकृतियों के नाम से भी जानते हैं। तो इस टॉपिक को आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे। जो कार्स्ट स्थलाकृतियां हैं उसमें और कौन-कौन सी स्थलाकृतियां हैं, डोलाइन, घोलरंध्र वगैरह, लेकिन इसको आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ के जाएंगे कि स्टैग्लेमाइट नामक स्थलाकृति का कारण क्या है, तो ये पवन नहीं होगा, भूमिगत जल। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये इंफॉर्मेशन है इस क्वेश्चन से रिलेटेड, उसको आप देख लें। कार्स्ट स्थलाकृतियां लैपीज, घोलरंध्र आदि भूमिगत जल द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, चट्टानों के संबंध में असत्य कथन का चयन कीजिए। नंबर एक, आग्नेय चट्टानों का निर्माण नदियों के द्वारा बहाकर लाए गए अवसादों के निक्षेपण से होता है। कथन कैसा हो जाएगा? असत्य। तो हमारा आंसर भी क्या होगा? ए, क्योंकि क्या पूछा गया है? असत्य कथन का चयन कीजिए। आग्नेय चट्टानों का निर्माण लावा या मैग्मा के शीतलीकरण से होता है, यानी कि जब मैग्मा ठंडा होता है उसके बाद जो निर्मित चट्टाने हैं उनको बोला जाता है आग्नेय चट्टाने। परतदार चट्टाने अवसादी चट्टाने होती हैं जिनमें जीवाश्म पाया जाता है, बिल्कुल सही है। अवसादी चट्टाने किसके द्वारा बनती हैं? नदियों के द्वारा बहाए गए लाकर अवसादों के निक्षेपण से। जीवाश्म इनमें मिलता है पेट्रोलियम पदार्थ, कोयला इत्यादि जो है वो किस प्रकार की चट्टानों में मिलता है? परतदार चट्टाने या अवसादी चट्टाने। तीसरा, चट्टानों के स्वरूपीय परिवर्तन में सेल चक्र नामक प्रक्रिया का योगदान होता है। तो अवसादी, आग्नेय और कायांतरित, इनका एक सेल चक्र है, उसको आप देख लें। इसके आधार पर ही जो चट्टानों का स्वरूपीय परिवर्तन है वो होता है। लास्ट है, कायांतरित या रूपांतरित चट्टानों को इनके गुथे हुए रवों के कारण जाना जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर दस, मृदा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, यह एक अनवीकरणीय संसाधन है। यह एक अनवीकरणीय संसाधन है, बिल्कुल सही। अभी देखते हैं नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं। सेकंड, मृदा संरक्षण हेतु यांत्रिक उपाय तो मौजूद हैं परंतु जैविक उपाय नहीं। ये कथन आपका गलत हो जाएगा क्योंकि यांत्रिक उपाय भी मौजूद हैं और जैविक उपाय भी मौजूद हैं। नेक्स्ट, सिंचित भूमि पर लवणी भवन मृदाओं को अपारगम्य बना देता है, बिल्कुल सही। और लास्ट, आर्द्र, उष्ण एवं भूमध्य रेखीय जलवायु में बैक्टीरियल वृद्धि एवं क्रियाएं विरल होती हैं। ये गलत है, विरल नहीं बल्कि सघन होती हैं। तो देखते हैं, सत्य कथन का चयन कीजिए। दो, एक और तीन, ये थोड़ा यहाँ पर गल, गलत हो गया, ये एक है, दो, तीन, चार, इस प्रकार से हैं। तो एक और तीन हमारा आंसर हो जाएगा ए। यह एक अनवीकर अनवीकरणीय संसाधन है, बिल्कुल सही है। जो संसाधन है वो दो प्रकार के होते हैं, नवीकरणीय और अनवीकरणीय।
नवीकरणीय संसाधन वैसे संसाधन हैं जिनका आप उपयोग बार बार कर सकते हैं, उनका क्षय नहीं होता है, जैसे कि सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा, ये सब नवीकरणीय संसाधन हैं। अनवीकरणीय संसाधन यदि मैं बात करूं तो ये ऐसे संसाधन हैं जिनका आप एक बार यूज कर लें तो इनका क्षय हो जाता है। यदि मिट्टी का क्षरण होता है तो यह एक लंबे प्रोसेस के बाद निर्मित होती है, तो यदि मैं बात करूं ये संसाधन अनवीकरणीय है। मृदा संरक्षण हेतु यांत्रिक उपाय तो मौजूद हैं परंतु जैविक उपाय नहीं। यहाँ पर देखिए मेड़बंदी, सॉरी मेड़बंदी, समोच्च रेखीय कृषि, बेसिन लिस्टिंग, ये सब कैसे उपाय हैं? यांत्रिक। फसल चक्र, कृषि वानिकी, जैविक खाद का उपयोग, ये सब, या मल्चिंग, पलवार बनाना, यानी कि कृषि भूमि पर घास को डालकर छोड़ दिया जाता है जिससे उसकी नमी बनी रहे, ये सब कैसे उपाय हैं आपके? जैविक। मृदा में लवणी लवणी भवन जल से वाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिज उत्पन्न होते हैं। मान के चलें ये कोई कृषि भूमि है और इस पर सिंचाई ज़्यादा की जा रही है तो वाष्पीकरण के द्वारा जल का तो वाष्पीकृत हो जाता है, लेकिन पीछे छूटे हुए जो खनिज हैं या जो लवण हैं, जो नमक है, वो परत पर बिछते रहते हैं, जिससे पृथ्वी की सतह की पारगम्यता बाधित होती है, यानी कि वो जमीन को क्या बना देता है? अपारगम्य। क्रियाएं विरल नहीं अपितु सघन, इसको समझते हैं। देखिए जब टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो जीवाणु ज़्यादा एक्टिव होंगे। एक सिंपल एग्जांपल मैं लेता हूँ। यदि आप दो कटोरी में दूध ले लें, एक दूध को बाहर रख दें जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है, एक दूध को आप फ्रीज में रख दें जहाँ का टेम्परेचर कम है, तो आप सोचिए कि कौन सा दूध पहले ख़राब होने की संभावना है। तो जो दूध बाहर रखा है जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है वहाँ पर बैक्टीरिया ज़्यादा ज़्यादा एक्टिव होंगे, वहाँ पर प्रक्रियाएं तेज़ हो जाएंगी। तो तुलनात्मक रूप से यदि मैं बात करूं फ्रिज में जो रखा हुआ दूध है उसकी तुलना में बाहर का दूध जल्दी ख़राब हो जाएगा। यही आपसे पूछा गया है कि आर्द्र, उष्ण एवं भूमध्यरेखीय जलवायु में बैक्टीरियल वृद्धि और उनकी क्रियाएं विरल होती है सघन, तो सघन यानी कि तीव्र होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सत्य कथन का चयन कीजिए। झूम कृषि उत्तर भारत में प्रचलित है, बिल्कुल गलत। झूम कृषि कहाँ की विशेषता है? पूर्वोत्तर भारत की, नॉर्थ ईस्ट। सेकंड, सत्य कथन की हमें पहचान करनी है। कृषि भूमि को परती छोड़ने से इसकी उर्वरता में ह्रास होता है, गलत। परती छोड़ने का मतलब है यदि किसी कृषि भूमि पर आप तीन से चार वर्षों तक उस पर कोई फसल नहीं उपजाते हैं तो इसे कहते हैं भूमि को परती छोड़ना। जब आप भूमि को परती छोड़ते हैं तो उससे उर्वरता का ह्रास नहीं बल्कि उर्वरता में क्या होती है? वृद्धि। नेक्स्ट, चावल एक उष्णकटिबंधीय फसल है जिसके लिए उच्च तापमान, अधिक आर्द्रता व वर्षा की जरूरत होती है, बिल्कुल सही। और नेक्स्ट, फसल काटने से पूर्व इसके मध्य दूसरी फसल लगाना रोपण कृषि कहलाता है, गलत हो जाएगा। रोपण नहीं, उसे रिले कहते हैं, रिले कृषि। देखिए मैं आपको स्पष्ट कर दूं, जो इंडियन एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वहां से इस टाइप से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना की तुलना में यदि हम बात करें करंट से रिलेट कर कर क्वेश्चन ज़्यादा पूछने की संभावना है। और जैसे ही हम अपने अंतिम पड़ाव पर पहुंचेंगे वहां आपको 20 से लेकर लगभग 25 क्वेश्चन लास्ट में जो इंडियन Geography से रिलेटेड करंट है उस पर तैयार किए गए हैं, लेकिन उससे पहले बेसिक का समझना बहुत ज़रूरी है। चलते हैं आगे, ये इससे रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, संसाधनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य अवश्य होता है, कथन आपका गलत है, क्योंकि कुछ संसाधन ऐसे होते हैं जिनका आर्थिक मूल्य नहीं होता, जैसे कि सूर्यताप, वायु, ऑक्सीजन, ये सब प्राकृतिक रूप से हमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, तो सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य नहीं होता। सेकंड, समय और प्रौद्योगिकी पदार्थों के संसाधन में परिवर्तित करने के दो महत्वपूर्ण कारक हैं, बिल्कुल सही है। यदि हम 400 साल पहले की बात करें, मध्यकाल में हम पहुंच जाएं, तो उस टाइम पेट्रोल डीजल संसाधन नहीं थे हमारे लिए, क्योंकि उनका यूज़ हम नहीं जानते, तो टेक्नोलॉजी ने हमें सक्षम बनाया उनका उपयोग करने के लिए। दूसरा, समय जैसे जैसे आगे बढ़ा उसी प्रकार से जो संसाधन हमारे लिए नहीं थे आज वो हमारे लिए संसाधन है। भविष्य में भी कुछ ऐसे संसाधन हैं जिनकी आज हमें जानकारी नहीं है, लेकिन वो हमारे लिए संसाधन हो सकते हैं। तो समय और प्रौद्योगिकी संसा पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित करने के दो महत्वपूर्ण कारक हैं। तीसरा, संसाधनों का उपयोग एवं उनके संरक्षण में संतुलन बनाए रखना समावेशी विकास कहलाता है। गलत है, समावेशी नहीं बल्कि संपोषणीय विकास कहलाता है। तो ये भी क्वेश्चन आपका कथन गलत हो जाएगा। तो असत्य कथन का चयन करना है इसमें, तो फर्स्ट और थर्ड आपका आंसर सी। अब समझते हैं संपोषणीय विकास एक मिनट में। देखिए, जब भविष्य की पीढ़ियों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए वर्तमान में जब आप अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं तो इस प्रकार के विकास को संपोषणीय विकास के नाम से जाना जाता है। यदि किसी देश की, किसी क्षेत्र की इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है या जीडीपी बढ़ रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि संपोषणीय विकास हो चुका है। यानी कि आर्थिक विकास प्लस सामाजिक विकास और प्लस पर्यावरणीय विकास, जब तीनों विकास एक साथ जुड़ जाएं तो बनता है संपोषणीय विकास। एक एग्जाम्पल मैं छोटा सा ले लूं। यदि मैं हरियाणा की बात करूं तो आज से 10-12 साल में वहाँ का आर्थिक विकास तो हुआ, लेकिन सामाजिक विकास नहीं हुआ। कन्या भ्रूण हत्याएं अपने हाई लेवल पर रही, शिक्षा ज़्यादा नहीं आ पाई। तो आर्थिक विकास हरियाणा का शुरुआती दौर में हुआ, सामाजिक विकास नहीं हुआ। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहां आर्थिक विकास भी हो जाए, सामाजिक विकास भी हो जाए, केरल को हम ले लें, लेकिन जरूरी नहीं पर्यावरणीय विकास हो जाए। यदि पर्यावरण को लेकर हम साथ नहीं चलेंगे तो ये विकास स्थायी नहीं होगा, कुछ समय के बाद ये विकास रुक जाएगा। तो जब आप विकास की ऐसी अवधारणा को एडॉप्ट करते हैं जिसमें पर्यावरण का ख्याल करके आप चलते हैं, तो वैसे विकास को कहा जाता है संपोषणीय विकास। चलते हैं, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्यातप के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक हैं। नंबर एक, चालन नहीं, चालन जो है सूर्यतप को नहीं बल्कि तापमान को निर्धारित करता है या उसको प्रभावित करने वाला एक कारक है, वो समझेंगे अभी। पृथ्वी का घूर्णन, यस। पृथ्वी का परिक्रमण, यस। संवहन, नो। वायुमंडल की पारगम्यता, बिल्कुल सही। देखिए, सबसे पहले इंसुलेशन और तापमान में आपको डिफरेंस करना आना चाहिए। सूर्यतप एक प्रकार की ऊर्जा है और जबकि तापमान ऊष्मा। सूर्य से यदि मैं बात करूं, पृथ्वी के धरातल पर जो तरंगे पहुंच रही हैं वो ऊर्जा के रूप में पहुंच रही हैं। ये ऊर्जा सतह पर पहुंचकर ऊष्मा में चेंज करती है, यानी कि सतह पर पहुंची है ऊर्जा। और जैसा कि आप जानते हैं, जो पृथ्वी है, धरातल है, जो भी पदार्थ हैं वो अणु और परमाणुओं से मिलकर बने हैं। जब ये एनर्जी पहुंचती है तो वो अणु और परमाणु कंपन करते हैं। कंपन करने से घर्षण उत्पन्न होता है और घर्षण से निकलती है ऊष्मा। यानी कि सूर्यतप ऊर्जा है जिसको कैलोरी में आप मेजर करते हैं। तापमान एक ऊष्मा है जिसको आप डिग्री सेंटीग्रेड में मापते हैं। तो पृथ्वी का चालन की यदि मैं बात करूं तो ये तापमान के संतुलन करने की एक दशा है, यानी कि संपर्क विधि के माध्यम से जब तापमान संतुलित हो जाता है, सूर्यतप नहीं तापमान, तो उसे कहते हैं चालन। यानी सर्दियों में यदि आप देखें, आपने चेयर को पकड़ा तो आपके अंदर से टेम्परेचर तब तक फ्लो होता रहेगा जब तक कि दोनों का टेम्परेचर एक समान ना हो जाए। तो ये जो विधि होगी ये होगी चालन। संवहन, संवहन में जो कण हैं वो एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करते हैं, उसके माध्यम से भी तापमान का ही ट्रांसफर होता है, न कि ऊर्जा का। तो इस आधार पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सत्य कथन की पहचान करें, सेकंड, थर्ड और फिफ्थ, डी। चलिए बढ़ते हैं आगे। प्रभावित करने वाले कारक घूर्णन, स्थल विन्यास, दिन की अवधि, यानी कि घूर्णन। यदि मैं पृथ्वी की बात करूं तो अपने अक्ष पर पृथ्वी पूर्व से पश्चिम से पूर्व घूम रही है। घूर्णन के कारण कहीं सूर्यताप ज़्यादा है, कहीं कम है। दिन में यदि मैं बात करूं ज़्यादा सूर्यताप की प्राप्ति होगी, रात को कम होगी, तो घूर्णन एक कारक है। स्थल विन्यास यानी कि जो चिकनी सतह होगी, चमकदार होगी, वो सूर्यताप को परावर्तित कर देगी, तो वहाँ पर सूर्यताप की प्राप्ति कम होगी। जो खुरदुरी सतह होगी, ज़्यादा गाढ़ी होगी, वो ज़्यादा अवशोषण करेगी, तो वहाँ पर सूर्यताप की प्राप्ति ज़्यादा होगी। दिन की अवधि जितनी लंबी होगी उतने ज़्यादा सूर्यताप प्राप्त होगा। परिक्रमण, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर काटना परिक्रमण कहलाता है। इसमें भी यदि हम बात करें, ये सन है, ये अर्थ है, तो पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार मार्ग में चक्कर नहीं काट रही है, बिल्कुल सर्किल रूप में नहीं काट रही है, थोड़ा दीर्घवृत्ताकार में काट रही है, कभी दूर कभी दूर कभी नज़दीक। तो जब ये नज़दीक आएगी तो सूर्यताप की प्राप्ति ज़्यादा होगी और तीन जनवरी के दिन सूर्यताप की सबसे ज़्यादा प्राप्ति होती है, क्योंकि तीन जनवरी को पृथ्वी सबसे निकट पहुंचती है सूर्य के। नेक्स्ट, सौर कलंकों की संख्या जितनी ज़्यादा होगी उतना ही ज़्यादा सूर्यताप प्राप्त होगा। नति कोण या आपतन कोण, इसको और समझ लें। आपतन कोण जितना ज़्यादा होगा सूर्यताप की प्राप्ति उस स्थान को उतनी ही ज़्यादा होगी। मान के चलें ये अर्थ है, ये आपका सन है, तो सूर्य से लेकर पृथ्वी के धरातल तक के बीच जो किरण पहुंच रही है उसके बीच निर्मित कोण को कहते हैं आपतन कोण। जितना ज़्यादा ये कोण होगा उतना ही सूर्यताप की प्राप्ति ज़्यादा होगी। किरण जो प्रकाश पहुंच रहा है, जो ऊर्जा पहुंच रही है और धरातल के बीच निर्मित कोण जितना कम होगा सूर्यताप की प्राप्ति उतनी ही कम होगी। चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, तापीय प्रतिलोमन का तात्पर्य है। नंबर एक, ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में होने वाली कमी, गलत। ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में होने वाली वृद्धि, बिल्कुल सही। अधिकतम तापमान की मेखला, इनका कोई औचित्य ही नहीं है।
तापीय प्रतिलोमन यानी कि यदि पृथ्वी के धरातल से वायुमंडल में आप ऊपर की ओर जाएं तो सामान्यतः तापमान में कमी दर्ज की जाती है, लेकिन यदि कमी के अपोजिट वायुमंडल में ऊपर जाने के दौरान यदि तापमान में वृद्धि हो तो इस घटना को कहते हैं तापीय प्रतिलोमन। इसके प्रभाव क्या हैं? जैसे कोहरा, वर्षा के लिए प्रतिकूल स्थितियां, यानी कि वर्षा नहीं होगी। कोहरा को यदि आप प्रदूषण से मिला दें तो निर्माण होगा स्मॉग का। ये प्रभाव की भी किसका है? तापीय प्रतिलोमन का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान रखना इस बात का। चलते हैं, देखते हैं अगली स्लाइड पर। इसमें जो चौथा विकल्प है आपका कि किसी स्थान विशेष के औसत तापमान तथा उस स्थान के अक्षांश के औसत तापमान में अंतर का पाया जाना। देखिए, किसी स्थान विशेष और अक्षांश के औसत तापमान में अंतर को कहते हैं तापीय विसंगति। को समझते हैं थोड़ा सा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सपोज करें ये कोई अक्षांश है और यहाँ का औसत तापमान हम मान लेते हैं थर्टी डिग्री, और मैं किसी स्थान पर गया, वहाँ का टेम्परेचर मुझे मिला बीस डिग्री, जबकि औसत तापमान अक्षांश का है थर्टी डिग्री। तो ये जो अंतर है इसको कहेंगे तापीय विसंगति। ऐसा क्यों होता है? यदि किसी अक्षांश पर मैं समुद्र तल पर हूँ, तापमान अलग होगा। इसी अक्षांश पर यदि मैं आगे बढ़ा, कहीं मुझे पर्वत मिल गया, तो ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में कमी आती है। तो एक ही अक्षांश पर स्थलीय उच्चावच में विभिन्नता के चलते तापमान में काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। तो जो अक्षांश का औसत तापमान है उसी अक्षांश पर किसी स्थान का यदि हम तापमान देखें, उसमें जो अंतर पाया जाता है उसको विसंगति कहते हैं। यदि किसी स्थान का तापमान औसत तापमान से ज़्यादा है तो इसको कहेंगे धनात्मक विसंगति, और यदि किसी स्थान का तापमान कम है तो इसको कहेंगे ऋणात्मक विसंगति। जल्दी से आप मुझे कमेंट करके बताएं, यदि गर्मियों का मौसम है और मैं उत्तरी गोलार्ध की बात करूं तो धनात्मक विसंगति स्थल मंडल पर मिलेगी या जल मंडल पर? जल्दी कमेंट करके बताएं, तब तक मैं बढ़ता हूं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से सत्य का चयन कीजिए। नंबर एक, वायुमंडल का संगठन इसकी भौतिक विशेषताओं को इंगित करता है। कथन आपका गलत है। वायुमंडल का संगठन इसकी भौतिक नहीं, कैसी विशेषताओं को इंगित करता है? रासायनिक। अभी समझेंगे। नेक्स्ट, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन व मीथेन वायुमंडल की स्थायी गैसें हैं। गलत। हाइड्रोजन और मीथेन स्थायी नहीं बल्कि अस्थायी गैसें हैं। अगला ऑप्शन, समताप मंडल में ऊपर की ओर जाने पर तापमान में वृद्धि होती है, ये कथन सही है। और लास्ट, आयतन मंडल में विद्युत आवेशित कणों की प्रधानता पाई जाती है। गलत है, आयतन नहीं, आयन मंडल में, आयन मंडल। आयतन मंडल को हम बहिर्मंडल भी कहते हैं, जहां पर हम संचार उपग्रहों को स्थापित करते हैं। तो आयन मंडल की विशेषता है जहां पर विद्युत आवेशित कण मिलते हैं, जिससे धरातल पर संचार व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाया जाता है, क्योंकि वहां से रेडियो एक्टिव जो तरंगे हैं वापस लौटकर धरातल पर आ जाती हैं। देखिए, वायुमंडल की यदि मैं बात करूं तो इसका दो आधारों पर हम अध्ययन करते हैं। एक तो इसका संगठन क्या है वायुमंडल का और वायुमंडल की संरचना क्या है। संगठन यानी कि कंपोजिशन, इसके अंतर्गत पाई जाने वाली गैसें, जलवाष्प और एरोसोल, इनका हम अध्ययन करते हैं संगठन के अंतर्गत, एरोसोल। वहीं संरचना के अंतर्गत इसकी भौतिक विशेषताओं को हम रखते हैं वायुमंडल की, यानी कि फिजिक्स से रिलेटेड जो विशेषताएं हैं, जैसे कि मैं बात करूं घनत्व, तापमान इत्यादि। यानी कि जब आप वायुमंडल में कितनी ऑक्सीजन है, कितनी नाइट्रोजन है, उनकी मात्रा क्या है, जब इस आधार पर आप वायुमंडल का अध्ययन करते हैं तो इसको कहते हैं वायुमंडल किस का संगठन, कंपोजिशन। और जब आप इसकी भौतिक विशेषताओं को आधार बनाकर वायुमंडल की परतों का अध्ययन करते हैं तो इसको संरचना, यानी कि क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल, ये जो आप जब ऊपर को जाएंगे तो ये इसका इसकी संरचना को प्रदर्शित करता है, यानी कि घनत्व घटता जाएगा, आपका जो टेम्परेचर है वो घटता जाएगा। तो ये जो परतों का वर्गीकरण है ये वायुमंडल की संरचना को आधार बनाकर बनाया गया है, न कि संगठन को। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
ये इससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन है, उसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जेट स्ट्रीम की विशेषताओं पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये क्षोभ मंडल के ऊपरी छोर पर पश्चिम से पूर्व की दिशा की ओर दोनों गोलार्धों में 20 डिग्री अक्षांशों से ध्रुवों के मध्य संचरित होती है, बिल्कुल सही। सेकंड, ग्रीष्म काल में इनका वेग अधिकतम होता है, गलत। ग्रीष्म काल की अपेक्षा सर्दियों में इनका वेग अधिकतम होता है और अधिकतम 400 किलोमीटर पर आवर तक ये वेग को धारण करती हैं। नेक्स्ट, उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम भारतीय मानसून की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी कारकों में से एक है, बिल्कुल सही। समझेंगे अभी उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम क्या है। और लास्ट, ध्रुवीय वाताग्र जेट स्ट्रीम भारत में पश्चिमी विक्षोभ लाने हेतु जिम्मेदार है, ये भी कथन गलत है आपका। तो सत्य कथन की पहचान कीजिए, तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा एक और तीन, सी। समझते हैं थोड़ा सा। जेट स्ट्रीम हवाएं, अगली स्लाइड पर देखते हैं। ये जीरो डिग्री अक्षांश है, ये बीस डिग्री अक्षांश, यहाँ से लेकर और यहाँ के बीच ये विसर्पित रूप में इस प्रकार से बहती हैं ध्रुव के चारों ओर। काफ़ी तीव्र ये गति वाली हवाएं होती हैं। सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान 1939 से 1945 के बीच जब सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा था, उसी दौरान अमेरिकी जेट विमान जब जापान के ऊपर बम गिराएंगे तो जब वो वहाँ से अमेरिका से जापान की तरफ बढ़ेंगे तो उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना होगा। वहीं से ये एक अनुसंधान का क्षेत्र बन गया और उन्हीं जेट विमानों के आधार पर इनको नाम दिया गया जेट स्ट्रीम। अगली स्लाइड पर देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन। ये आप देख पा रहे हैं 20 डिग्री से लेकर ध्रुवों के बीच ये विसर्पित रूप में इस प्रकार से ध्रुवों के चारों तरफ ये चलती हैं। इनकी डायरेक्शन पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर होती है। यदि मैं बात करूं सर्दियों की, सर्दियों में जैसा कि आप जानते हैं सूर्य का दक्षिणायन होता है सितंबर महीने के बाद सूर्य दक्षिण गोलार्ध में चला जाता है, तो जो प्लेटें हैं वायुमंडलीय दाब की वो भी दक्षिण की तरफ सरक के आ जाती हैं। तो मैक्सिमम ये दक्षिण में 20 डिग्री अक्षांश तक जेट स्ट्रीम पहुंचती हैं और इधर ध्रुवों तक, इनके बीच में ही ये विसर्पित होती हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। दूसरा, उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ जेट स्ट्रीम पश्चिमी विक्षोभ हेतु उत्तरदायी हैं। इसको समझ लें थोड़ा सा। ये इंडिया है, ये जो उत्तर भारत है, यहाँ पर सर्दियों में वर्षा होती है। जब ये प्लेट, वायुमंडलीय दाब की जो प्लेट है, I T S Z जो निम्न वायु दाब की प्लेट है, वो दक्षिण की तरफ मूव करती है। तो जो जेट स्ट्रीम है जो गर्मियों में यहाँ पर ये बह रही थी, ये अब यहाँ पर इंडिया के ऊपर ऐसे बहने लगती है। तो भूमध्य सागर, कैस्पियन सागर, यहाँ से नमी लेकर ये भारत में सर्दियों में पहुँचती है दिसंबर जनवरी के महीने में, और सर्दियों के मौसम में ये बरसात करती हैं। इन जेट स्ट्रीम को कहा जाता है उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ जेट स्ट्रीम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, कोरियोलिस बल एक आभासी बल है जो जो कि दाब प्रवणता बल के कारण उत्पन्न होता है। ये बात सही है कि कोरियोलिस बल एक आभासी बल है, लेकिन यह दाब प्रवणता बल के कारण उत्पन्न नहीं होता। पृथ्वी के घूर्णन के कारण ये कोरियोलिस बल उत्पन्न होता है। नेक्स्ट, समुद्र तल से ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडलीय दाब में वृद्धि होती है। कथन गलत है। समुद्र तल से यदि आप ऊंचाई पर जाएंगे तो वायुमंडलीय दाब में क्या होगी? कमी। समझेंगे अभी। नेक्स्ट, पृथ्वी के धरातल पर छह वायुदाब पेटियां विद्यमान हैं। गलत, सात पेटियां पाई जाती हैं। और लास्ट, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब मेखला का विकास उत्तरी गोलार्ध में अधिक स्थायी व नियमित होता है। ये भी गलत है। तो आपसे पूछा गया है सत्य का चयन कीजिए, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी गलत हैं। देखिए, कोरियोलिस बल, अर्थ जो है पश्चिम से पूर्व ऐसे घूम रही है, इस घूमने के कारण एक आभासी बल उत्पन्न होता है जिसको हम कहते हैं कोरियोलिस बल। ये जरूरी नहीं कि पृथ्वी के घूमने के कारण ही ये बल पैदा होता है, यदि कहीं भी कोई चीज घूम रही है वहां पर कोरियोलिस बल उत्पन्न हो सकता है।
दाब प्रवणता बल, यदि मैं बात करूं अर्थ पर, दो दाब का अंतर कहलाता है दाब प्रवणता। जैसा कि आप जानते हैं, उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर हवाएं बहती हैं। इस दाब प्रवणता के कारण ही एक बल उत्पन्न होता है जिसको कहते हैं दाब प्रवणता बल। समदाब रेखाएं जितने निकट होंगी दाब प्रवणता बल उतना ही ज़्यादा होगा, और जितना दाब प्रवणता बल होगा पवन की गति भी उतनी ही ज़्यादा होगी। समुद्र तल से ऊंचाई बढ़ने के साथ वायुमंडल दाब में वृद्धि होती है, ऐसा नहीं है। मान के चलें ये धरातल है और ये वायुमंडल है। वायुमंडल की मैंने सारी परत ले ली है। अब यहाँ ये मैदान है, ये पठार है, ये पर्वत है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, वायुमंडल की सबसे कम परतें पर्वतों के ऊपर है। इसको ऐसा थोड़ा इमेजिन करके चलिए कि मेरे ऊपर बहुत सारा सामान रखा है तो दाब ज़्यादा होगा, यदि सामान कम है तो प्रेशर कम होगा। तो वायुमंडल की परतें पर्वतों पर इनकी मोटाई कम है तो यहाँ पर जो दाब है वो कम होगा। और यदि मैं बात करूँ समुद्र तल की, इसकी मोटाई वायुमंडल की परतों की सबसे ज़्यादा है तो यहाँ पर प्रेशर सबसे ज़्यादा होगा वायुमंडलीय दाब। तो ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ वायुमंडलीय दाब में क्या दर्ज की जाती है? कमी। ठीक है, पृथ्वी के धरातल पर छः नहीं सात वायुमंडलीय दाब पेटियां मौजूद हैं, जिसमें तीन तापजनित और चार यांत्रिक जनित। देखते हैं इसको। ये धरातल है, ये जीरो डिग्री अक्षांश, तापमान बहुत ज़्यादा है। तापमान ज़्यादा होने के कारण वायु फैलती है, फैलने से उसका घनत्व कम होता है। घनत्व कम हो, होने का मतलब है कि वायु हल्की हो गई है और हल्की होकर जीरो डिग्री पर ऊपर उठती है। यहाँ से बहकर क्षोभ मंडल में ऊपर की ओर नीचे बैठती है तीस डिग्री पर। ये है व्यापारिक पवन, ये है पछुआ पवन। यहाँ से फिर ऊपर उठेगी साठ डिग्री पर और ये है पोल नाइन्टी डिग्री, यहाँ फिर नीचे आएगी। तो जीरो डिग्री और जो ध्रुवों पर हवाएं हैं या जो दाब है, इसका संबंध है तापमान से। तापमान ज़्यादा लो प्रेशर, तापमान कम तो हाई प्रेशर। जबकि ये जो चार वायुमंडलीय पेटियां हैं, तीस साठ, तीस साठ, ये जो चार हैं ये पृथ्वी के घूर्णन के कारण निर्मित होती हैं। तो चार पेटियां यांत्रिक जनित हैं जबकि तीन पेटियां ताप जनित। बढ़ते हैं आगे, ये इससे रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन उसको आप देख लेंगे। सामयिक पवनों का उदाहरण नहीं है। सामयिक यानी कि मौसमी पवनों का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? मानसूनी पवनें बिल्कुल यस है। पछुआ पवन नहीं, ये एक कैसी पवन है? प्रचलित या परमानेंट। स्थल व सागर समीर बिल्कुल सही। पर्वत व घाटी समीर ये भी बिल्कुल सही। समझते हैं, धरातल पर जो पवनें हैं उनको तीन भागों में विभाजित किया गया है। नंबर एक प्रचलित पवनें, प्रचलित पवनें। सेकंड मौसमी या सामयिक पवनें, और तीसरा स्थायी स्थानीय पवनें। प्रचलित पवनें ऐसी पवनें हैं जो पृथ्वी के धरातल पर वर्ष भर एक ही डायरेक्शन में बहती हैं, उनकी दिशा में कोई परिवर्तन नहीं होता। उच्च से निम्न अक्षांशों की ओर व्यापारिक पवनें, निम्न से उच्च उच्च अक्षांशों की ओर पछुआ पवनें और ध्रुवीय पूर्वी पवनें, ये हैं प्रचलित पवनें। मौसमी पवनें ऐसी पवनें हैं जो कि मौसम के बदलने के साथ ही अपनी दिशाओं को बदल लेती हैं। मानसूनी पवनें, यदि मैं गर्मियों की बात करूं तो गर्मियों के मौसम में मानसूनी पवनें स्थलखंड की ओर, जबकि सर्दियों में स्थल मंडल का तापमान ज़्यादा होने से उच्च वायुदाब का निर्माण होता है, तो स्थल मंडल से जलमंडल की ओर पवनें गति करती हैं। स्थल और सागर समीर को एक बार और समझ लें। मान के चलें ये सागर है और ये स्थल मंडल है, ये है जलमंडल। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि जल और स्थल, यदि मैं दोनों की बात करूं तो विशिष्ट ऊष्मा किसकी ज़्यादा है? विशिष्ट ऊष्मा यानी कि किसी पदार्थ की एक इकाई को एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है उसे उस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। मान के चलें ये एक पत्थर है और इधर देखना शुरू थोड़ा पत्थर है और एक तरफ हम ले लें जल को। यदि आप दोनों को एक एक मिनट गैस पर रख दें, सिंपल एग्जांपल मैं ले रहा हूं, तो जल्दी गर्म कौन सा होगा? पत्थर जल्दी गर्म होगा, जल थोड़ा लेट गर्म होगा। तो जल की विशिष्ट ऊष्मा ज़्यादा हो जाएगी और पत्थर की विशिष्ट ऊष्मा कम। यानी कि यदि मैं दोनों को बराबर ऊष्मा दूं तो पत्थर उतनी ही ऊष्मा में ज़्यादा गर्म हो जाएगा जबकि जल कम गर्म होगा, तो विशिष्ट ऊष्मा जल की ज़्यादा है। अब समझते हैं हम इस कॉन्सेप्ट को। देखिए, ये है समुद्र तल और ये है स्थल, ये है हमारा सूर्य और यहाँ से जो एनर्जी है वो है ज़्यादा। ज़्यादा होने का तात्पर्य, ज़्यादा होने का तात्पर्य ये है कि जल जो है स्थल मंडल की अपेक्षा लेट गर्म होगा और लेट ही ठंडा होगा। ये जल है, ये स्थल है, ये आपका सूर्य। अब यदि हम एक सेकंड, थोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम है, थोड़ा सा एक मिनट रुक जाएं।
चलिए फिर से हम स्टार्ट करते हैं। सामयिक पवनों का उदाहरण नहीं है। मानसूनी पवनें यस, पछुआ पवनें नो। तो हमारा आंसर इसमें बी था। समझते हैं अब थोड़ा सा। देखिए अभी जो हमने बात की विशिष्ट ऊष्मा, ये क्या है? मान के चलें आपने ये एक पदार्थ लिया, ये दूसरा, इसको आपने ऊष्मा दी, इसको भी आपने ऊष्मा दी। जो पदार्थ कम ऊष्मा लेकर जल्दी गर्म हो जाएगा तो ऐसा माना जाएगा कि उसकी विशिष्ट ऊष्मा कम है, और जो लेट गर्म हो रहा है या उतना ही तापमान प्राप्त करने के लिए ज़्यादा ऊष्मा की ज़रूरत है तो उसको कहेंगे कि इसकी विशिष्ट ऊष्मा ज़्यादा है। यदि मैं एक तरफ जल रख लूँ और एक तरफ पत्थर रख लूँ और गैस पर इसको गर्म करूँ तो सेम समय में पत्थर जल्दी गर्म हो जाएगा, जल उतना जल्दी गर्म नहीं होगा। स्पष्ट है कि जल की विशिष्ट ऊष्मा ज़्यादा है तुलनात्मक रूप से पत्थर के। अब इसको हम लागू करते हैं।
स्थल मंडल और जलमंडल पर। ये आपका जलमंडल है, ये स्थल मंडल है। यहाँ पर सूर्य तप, सूर्य की एनर्जी बराबर प्राप्त हो रही है। तो यहाँ आप देखेंगे दिन के समय गर्मियों के मौसम में स्थल जल की अपेक्षा ज़्यादा गर्म हो जाएगा और जल्दी गर्म हो जाएगा। यदि तापमान ज़्यादा है तो यहाँ की डेंसिटी कम हो जाएगी, क्योंकि डेंसिटी जो है घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। यदि तापमान बढ़ेगा तो आयतन बढ़ेगा और यदि आयतन बढ़ेगा तो घनत्व कम होगा, और जिस चीज़ का घनत्व कम होगा वो हल्की होकर भारी वस्तु के ऊपर पहुंच जाएगी। अब यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है, घनत्व कम है, तो यहाँ प्रेशर बनेगा लो प्रेशर। दिन के समय की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पर टेम्परेचर तुलनात्मक रूप से कम है तो यहाँ प्रेशर होगा हाई। यहाँ पर हाई प्रेशर, यहाँ पर लो प्रेशर, तो दिन के समय हाई से लो प्रेशर की तरफ हवाएं बहना शुरू करेंगी। इसको कहेंगे सागर समीर। यदि मैं रात की बात करूं तो रात में जल जो है लेट ठंडा होगा क्योंकि इसकी विशिष्ट ऊष्मा ज़्यादा है। स्थल जल्दी ठंडा हो जाएगा, तो रात के समय यहाँ का तापमान कम तो प्रेशर ज़्यादा, यहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा, प्रेशर कम। तो रात के समय हवाएं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बहेंगी, इसको कहेंगे स्थल समीर। तो ये बात ध्यान रखिए, दिन के समय सागर समीर और रात के समय स्थल समीर हवाएं बहती हैं। इसी प्रकार से पर्वत व घाटी समीर, ये पर्वत है आपका, यहाँ पर घाटी है। रात के समय यहाँ का टेम्परेचर स्पीड से बाहर जाएगा क्योंकि यहाँ वायुमंडलीय दाब कम है, तो यहाँ पर बन जाएगा हाई प्रेशर और यहाँ प्रेशर लो, तो हवाएं पर्वत से घाटी की तरफ बहेंगी रात के समय। दिन के समय यहाँ टेम्परेचर बढ़ेगा, हवाएं फैलेंगी और हवाएं घाटी से चलेंगी पर्वत की ओर, इसको कहेंगे घाटी समीर। तो दिन के समय घाटी समीर और रात के समय पर्वत समीर नामक हवाएं चलती हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 19।
उष्ण कटिबंधीय चक्रवात के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इस साल ये थोड़ा इंपॉर्टेंट भी रहेगा क्योंकि वर्तमान में अभी जो समाचारों में हमने हाल ही में देखा कई उष्णकटिबंधीय चक्रवात आए हैं। नंबर एक, इन चक्रवातों में वायु के संचरण की दिशा उत्तरी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज होती है। बिल्कुल सही, वामाव्रत एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि इस प्रकार से उत्तरी गोलार्ध की मैं बात कर रहा हूं। सेकंड, आंख की दीवार पर वायु का अधिक तीव्रता से आरोहण होने के कारण अधिक मात्रा में वर्षा होती है। बिल्कुल सही। नेक्स्ट, हिंद महासागर के उत्तरी हिस्से में चक्रवातों का नामकरण वर्ष 2001 से इस क्षेत्र में चार देशों द्वारा किया जाता है। कथन गलत है, 2001 से नहीं बल्कि 2004 से नामकरण किया जा रहा है और चार देशों के द्वारा नहीं आठ देशों के द्वारा, जिसमें भारत भी शामिल है। नेक्स्ट, चक्रवात को ऊर्जा की आपूर्ति कोरियोलिस बल से होती है। कथन गलत हो जाएगा। कोरियोलिस बल से नहीं बल्कि संघनन की प्रक्रिया के दौरान उसमें उपस्थित जो गुप्त ऊष्मा है उससे चक्रवात को ऊर्जा की प्राप्ति होती है। अब हमें देखना है असत्य कथन की पहचान कीजिए, तो आप, आपका आंसर हो जाएगा आंसर बी, तीन और चार। देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर, समझते हैं चक्रवात को। देखिए ये है आपका उष्णकटिबंधीय चक्रवात। चक्रवात दो ही प्रकार के होते हैं। यदि मैं इनको अक्षांशों के आधार पर बांटकर देखूं, एक तो मध्य अक्षांशों में वाताग्री चक्रवात और निम्न अक्षांशों में उष्णकटिबंधीय चक्रवात। भारत जो है उस उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से प्रभावित क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ये चक्रवात का स्वरूप है, ये चक्रवात की आंख है जो कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ इस क्षेत्र में वायु का आरोहण यानी कि वायु ऊपर की ओर नहीं उठती है तो चक्रवात की आंख पर वर्षा नहीं होती है। चक्रवात की आंख से संलग्न लगा हुआ क्षेत्र आंख की दीवार कहलाता है। यहाँ पर वायु का आरोहण बड़ी तीव्र गति से होता है। परिणाम स्वरूप इस क्षेत्र पर वर्षा की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। चक्रवाती तूफान के रूप में वर्षा यहाँ पर दर्ज की जाती है। जो दोनों तरफ का ये क्षेत्र है आप देख पा रहे हैं, इसको कहते हैं आंख की दीवार।
जब इससे हम आगे बढ़ते हैं, इससे जो संलग्न क्षेत्र है इसको वर्षण सर्पिल पट्टी कहते हैं। तुलनात्मक रूप से यहाँ वर्षा कम होती है। इसका जो बाहरी क्षेत्र है वन टू थ्री बाह्य वलय क्षेत्र, यहाँ पर हवाएं ऐसे उठकर नीचे बैठती हैं, तो यहाँ पर प्रति चक्रवातीय दशाएं उत्पन्न होती हैं, जिसके कारण वलयाकार क्षेत्र पर वर्षा बिल्कुल नहीं होती। और सबसे लास्ट बाह्य संवहनीय पट्टी, यहाँ पर भी स्थानीय कारकों के द्वारा संवहन के रूप में वर्षा दर्ज की जाती है। तो ये जो है आपका एक चक्रवात का स्वरूप है। ये क्षोभ मंडल है, ट्रोपोस्फेयर, ये समुद्र तल है। समुद्र तल पर ही उष्णकटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न होते हैं, क्योंकि वाष्पीकरण के द्वारा जल जो है, जल जल वाष्प में तब्दील होता है, उस प्रक्रिया को कहते हैं वाष्पीकरण, और जल वाष्प का जल में पुनः बदलना कहलाता है संघनन। जब तक समुद्र तल के ऊपर ये चक्रवात रहता है तो इसको ऊर्जा की प्राप्ति निरंतर रहती है। जैसे जैसे चक्रवात स्थल मंडल की ओर बढ़ता है तो वाष्पीकरण के द्वारा जल का जलवाष्प में परिवर्तन नहीं होता और संघनन की प्रक्रिया से प्राप्त होने वाली जो ऊर्जा है उसकी प्राप्ति नहीं होती है, तो स्थल मंडल में अंदर की ओर जाते ही ये चक्रवात टूट जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो आज के सेशन को हम यहीं रोकते हैं। बीस क्वेश्चन हमने लिए हैं इस दौरान। हाँ ये पूरा हो गया है। अच्छा बीस, एक सेकंड, इस क्वेश्चन को हम और ले लें ट्वेंटी को। विश्व में वर्षा के वितरण संबंधी निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, निम्न से उच्च अक्षांशों की ओर जाने पर वर्षा की मात्रा में कमी दर्ज की जाती है, बिल्कुल सही। एक ही अक्षांश के विभिन्न स्थानों पर वर्षा की मात्रा सामान्यतः एक समान रहती है, गलत। नेक्स्ट, विषुवत वृत्त से 45 डिग्री तथा 65 डिग्री उत्तर व दक्षिण अक्षांशों के बीच महाद्वीप के पश्चिम से पूर्वी किनारों की ओर जाने पर वर्षा में वृद्धि होती है, गलत, इसको भी समझेंगे अभी। नंबर चार, वर्षा का मौसमी वितरण इसकी प्रभाविता को समझने का एक महत्वपूर्ण पक्ष है, एकदम सही।
सत्य कथन का चयन कीजिए, एक और चार, आपका आंसर हो जाएगा डी। समझते हैं थोड़ा सा। ये अर्थ है, ये है निम्न अक्षांश, ये है उच्च अक्षांश। जब निम्न से आप उच्च अक्षांशों की ओर जाएंगे तो तापमान में कमी होगी, तापमान में कमी होगी तो वाष्पीकरण कम होगा, परिणाम स्वरूप वर्षा की मात्रा में कमी आएगी। बिल्कुल सही। दूसरा, एक ही अक्षांश के विभिन्न स्थानों पर वर्षा की मात्रा सामान्यतः एक समान रहती है। मान के चले ये एक अक्षांश है, तो कथन कहना चाह रहा है कि हर स्थान पर वर्षा की मात्रा एक समान होगी, बिल्कुल नहीं। जैसे कि आप जानते हैं स्थल पर उच्चावच की विषमता बहुत ज़्यादा है, कहीं मैदान, कहीं पठार, कहीं पर्वत, जिसके चलते तापमान में परिवर्तन होगा। तापमान में परिवर्तन के कारण आर्द्रता भी प्रभावित होगी और जिसके कारण वर्षा की मात्रा एक समान नहीं होगी, कहीं वर्षा ज़्यादा होगी, कहीं पर वर्षा कम होगी। विषुवत वृत्त से 45 तथा पैंसठ डिग्री, इसको समझते हैं। जीरो, दस, तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे। देखिए ये मान के चलें एक महाद्वीप है और इधर आपका ओशियन महासागर, दोनों तरफ। कोई भी एक महाद्वीप ले लें, एक आदर्श स्थिति मैंने ली है, ये है आपका महाद्वीप। अब यदि आप बात करें जीरो डिग्री, दस डिग्री, तीस, पैंतालीस और साठ, यहाँ पर आप जानते हैं कि व्यापारिक पवनें चलती हैं, यहाँ पर पछुआ पवनें प्रवाहित होती हैं। तो 45 से 65 डिग्री के बीच जो क्षेत्र है वो पछुआ पवनों से प्रभावित है, और जबकि 30 से लेकर निम्न अक्षांश 10 डिग्री की ओर व्यापारिक पवनें बहती हैं। तो व्यापारिक पवनों से जो प्रभावित क्षेत्र है, महाद्वीप है, उसके पूर्वी तट पर वर्षा ज़्यादा होगी और पश्चिम तट की ओर जाते जाते वर्षा में कमी आएगी। वहीं 45 से 65 डिग्री क्षेत्र की यदि मैं बात करूं, यहाँ पर पछुआएं पवन चलती हैं जो कि पश्चिम से जिनकी दिशा पूर्व की ओर है, यानी कि अगर मैं एग्जैक्ट लोकेशन की बात करूं, डायरेक्शन की, तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर पछुआ पवनें, तो ये महाद्वीप के पश्चिमी तट पर ज़्यादा वर्षा करेंगी और जैसे जैसे ये वर्षा, ये हवाएं पूर्व की ओर मुड़ेगी, इसकी वर्षा में कमी आती जाएगी, क्योंकि इधर महासागर है, यहाँ से आर्द्रता ग्रहण करके पछुआ पवनें महाद्वीप के पश्चिमी तट पर ज़्यादा वर्षा करती हैं। जैसे जैसे पूर्व की ओर मुड़ेगी वर्षा की मात्रा में कमी आएगी। तो चलिए आज का सेशन हम यहीं रोकते हैं और नेक्स्ट सेशन की हम शुरुआत कल ग्यारह बजे से यहीं से करेंगे। Thank you, धन्यवाद।